So I hope आपको ये पार्ट ए सबसे सबसे प्रॉपरली क्लियर आ गया होगा। पार्ट ए मतलब general instructions for the overall preparation of financial statements as per accounting standard. तो ये पार्ट आपको समझ में आ गया होगा गाइस, ठीक है। यहां तक क्लियर, यहां तक आपको पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे शायद, ठीक है, ठीक है बेटा। चले अब नेक्स्ट पॉइंट पर, that is format of balance sheet. Balance sheet के फॉर्मेट पे चले। ओके, ऑल क्लियर। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब अपन है नेक्स्ट पार्ट पर, दैट इज बैलेंस शीट का फॉर्मेट। हमने जनरल इंस्ट्रक्शंस ओवरऑल प्रिपरेशन के लिए जनरल, जनरल इंस्ट्रक्शंस देख लिए। अब हम देख रहे हैं बैलेंस शीट के फॉर्मेट को। बैलेंस शीट के फॉर्मेट के बाद हम फिर बैलेंस शीट के जनरल इंस्ट्रक्शंस को देखेंगे बी वन करके, ठीक है। अच्छा, बैलेंस शीट का फॉर्मेट सबसे पहले तो एक बार अपनी आंखों में कैप्चर कर लो। जैसे वो आ, बचपन में वो मूवी आती थी ना नागिन करके, ठीक है ना, उसके पति को मार दिया गया गुंडों ने या पता नहीं किस किस ने, तो वो नागिन ना वो इमेज कैप्चर कर लेती थी अपनी आंखों में कि अच्छा ये मेरे दुश्मन है, मैं इनको मारूंगी। वो श्रीदेवी वाली मूवी देखिए, तू मेरा दुश्मन मैं तेरी दुश्मन, नागिन सपेरा समथिंग समथिंग कुछ वो डांस करती है ऐसे ऐसे। तो बिल्कुल अपनी अपनी आंखों में, मतलब ऐसे नागिन टाइप से अपने आप को नागिन समझो दो मिनट के लिए और अपनी आंखों में इसकी इमेज कैप्चर करते जाओ कि अच्छा हाँ ये सब आएगा, ये मेरे दुश्मन, मतलब दुश्मन मतलब ये हैं जिनको मुझे एग्जाम में अच्छे से करना है, ठीक है। अच्छा, यहां लिखा है रुपीज इन, तो यहां पर हम लिखेंगे रुपीज इन लैक्स या क्रोर्स व्हाटएवर, ये राउंडिंग ऑफ का फंडा, ठीक है।
Particulars, note number, figures as at the end of current reporting period और figures at the end of previous reporting period, ठीक है, प्रीवियस रिपोर्टिंग पीरियड। प्रथम सर आई हैव डाउट, बेटा पूछ लो डाउट, ये मत बोलो कि डाउट है, डाउट पूछ लो, लिख लो डाउट, डाउट को लिख लीजिए। अच्छा, अब बैलेंस शीट के फॉर्मेट को कैसे याद रखना है? अगर आपको फॉर्मेट याद नहीं रहता तो इस बार हम कोशिश करके देखते हैं, शायद आपको याद हो जाए, ठीक है ना। तो बैलेंस शीट के फॉर्मेट को कैसे याद रखना है मैं बता देता हूं। बैलेंस शीट के फॉर्मेट को कैसे याद रखना है मैं आपको बता देता हूं। पहले तो जो मेन हेड है मैं उनको हाईलाइट कर रहा हूं। जैसे पहला हेड है इक्विटी एंड लायबिलिटीज, ये नंबर वन, ठीक है ना। और नंबर टू असेट्स। तो बैलेंस शीट के दो हिस्से हो गए, एक हो गया इक्विटी एंड लायबिलिटीज और दूसरा हो गया असेट्स। एक हो गया इक्विटी एंड लायबिलिटीज और दूसरा हो गया असेट्स। ये दो हेड है, मतलब बैलेंस शीट दो हिस्सों में बनेगी। These are the two different classifications. Classification ना बोल के अपन ये बोल सकते हैं डिफरेंट पार्ट्स, ठीक है। अच्छा, अब मुझे पेन का कलर करना पड़ेगा थोड़ा सा चेंज। अब जो सब जो मेन पार्ट के अंदर जो मेन हेडिंग्स हैं उनको समझने की कोशिश करते हैं। एक है आपका शेयर होल्डर फंड, एक है आपका share application money pending allotment, एक है नॉन करंट लायबिलिटी, एक है करंट लायबिलिटी। मतलब लायबिलिटी साइड में, मतलब इक्विटी एंड लायबिलिटी साइड में चार हेडिंग है important. Share holders fund, share application money pending allotment, third is non current liability, fourth is current liability. चार चीजें इंपॉर्टेंट है। वैसे ही असेट्स में नॉन करंट असेट्स और current assets, non current assets और करंट असेट्स, ये दो चीजें आपकी हेडिंग है। सो, पहले तो नाम पता होना चाहिए हेडिंग्स का। सो इक्विटी एंड लायबिलिटीज में चार चीजें हैं, share holders fund, share application money pending allotment, याद रखिएगा पेंडिंग अलॉटमेंट है यहां पर, शेयर एप्लीकेशन मनी रिफंडेबल नहीं है, शेयर एप्लीकेशन मनी रिफंडेबल नहीं है। अगर शेयर एप्लीकेशन मनी रिफंडेबल होगा तो वो आपका करंट लायबिलिटी में चला जाएगा। मैं बताऊंगा आगे कि वो कहां करंट लायबिलिटी में कौन से जगह जाता है, वो आगे की बात करेंगे। नॉन करंट लायबिलिटी और करंट लायबिलिटी, ठीक है।
और असेट के अंदर दो चीजें हैं, नॉन करंट असेट्स और करंट असेट्स। अच्छा, प्रथम ने क्या बोला है, सर अभी बुक्स खरीद खरीदें तो रिजल्ट आने के बाद में लेक्चर खरीदें टाइम कॉम्बो ऑफर चला जाएगा क्या? कॉम्बो ऑफर रिजल्ट के टाइम पे जाएगा नहीं, बस कॉम्बो ऑफर का थोड़ा सा प्राइस हल्का सा बढ़ जाएगा। कॉम्बो ऑफर रिजल्ट के टाइम पे भी रहेगा, बस ये है कि अभी जो कॉम्बो ऑफर है वो अर्ली बर्ड डिस्काउंट है जो कि 15,000 अप्रॉक्स पे मिल रहा है प्लस शिपिंग। रिजल्ट के बाद अगर अपन जाएंगे कॉम्बो के लिए तो उस टाइम पे अप्रॉक्सीमेटली 3000 से 5000 के बीच की वैल्यू बढ़ जाएगी। मैं आपको यह भी हिंट बता दे रहा हूं, 3 से 5000 के बीच में प्राइस बढ़ जाएगा ओवरऑल पूरे कॉम्बो का, मतलब मैक्सिमम वो 15 का 20 हो जाएगा। ठीक है, आई बात समझ में? ये भी कर सकते हो कि अगर आपको ये 3 से 5000 रुपए भी सेव करने हैं तो आप, आप कॉम्बो खरीद लो पर आप इंस्टॉल मत करो। सबसे बेस्ट तरीका है, मैं आपको एक तरीका बता रहा हूं। अगर आपको थोड़ा सा लग रहा है कि पैसे बचे जहां पर बच सकते हैं, ऑब्वियसली मैं भी सिंधी आदमी हूं, मैं भी कोशिश करता हूं कि जहां पैसे बचे वहां बचने चाहिए। सो, आप कॉम्बो खरीद लो, आप कॉम्बो बुक कर लो, आपको 3 से 5 हजार आपके बच जाएंगे। आप सीरियल की इंस्टॉल मत करना अपने सिस्टम पे, इंस्टॉल मत करना, इंस्टॉल करना रिजल्ट के बाद, क्योंकि रिजल्ट से पहले तो वैसे भी आपको live classes free of cost मिल रही है, तो आप इंस्टॉल करके कर भी क्या लोगे। तो क्या होगा, रिजल्ट आ जाएगा, रिजल्ट के बाद आप इंस्टॉल करना, वहां से लेकर 6 महीने शुरू होंगे। और रिजल्ट अगर खुदा ना खास्ता कुछ गलत हो गया तो आप इंस्टॉल मत करना, बाद में इंस्टॉल करना, बच जाओगे। ठीक है, मतलब ये एक मैंने अंदर की बात बता दी आपको, प्रैक्टिकली जो कर सकते हो तुम लोग, ऐसा ऐसा अंदर की बात बता दी जो प्रैक्टिकली कर सकते हो। अब बाकी तुम्हारी मर्जी, मतलब डिटेल में मैंने तुम्हें इंट्रो लेक्चर में सब बताया हुआ है। ये अभी प्रथम ने मुझसे डाउट पूछा तो आई थॉट कि चलो ठीक है यार ये चीज की जा सकती है, ठीक है, तो ऐसा कर सकते हो। अच्छा, तो इक्विटी एंड लायबिलिटीज में 4 हेड, ठीक है ना, 4 हेड मेरे साथ साथ बोलो, मतलब मैं मान के चल रहा हूं कि तुम जहां पर भी बैठे हो, जिस जगह पर भी बैठे हो, तुम ऐसा मेरे साथ साथ बोलते जा रहे हो। तो 4 हेड कौन से इक्विटी एंड लायबिलिटीज में? पहला शेयर होल्डर्स फंड, दूसरा share application money pending allotment, हम रिफंडेबल की बात नहीं कर रहे, तीसरा नॉन करंट लायबिलिटी, चौथा करंट लायबिलिटी। उसके बाद अपना जो असेट है, असेट के दो head, current non current liabilities पहले, नॉन करंट असेट्स पहले और दूसरा नॉन करंट असेट्स, ठीक है। अच्छा, अब थोड़ा सा चलते जाएं आगे।
प्रथम लूप होल बता दिया सर ने, लूप होल बोलो इसको, या फिर आप ये बोलो कि आप यार लूप होल नहीं बोलेंगे, मैं इसको ये बोलूंगा कि यार क्योंकि टीचर भी कभी स्टूडेंट था, ठीक है ना, तो जब मैं स्टूडेंट था तो मैं भी सोचता था यार कोई गाइड कर दे पैसे बच जाएंगे, ठीक है ना। मैं भी उस स्टेज से निकला हूं जहां मुझे अपने एक्सपेंसेस खुद बियर करने पड़ते थे, तो मैं जानता हूं यार, मैं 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 कहीं ना कहीं समझ सकता हूं वो चीज। तो अगर कोई चीज से फायदा हो रहा है स्टूडेंट्स को तो ठीक है ना यार, क्या दिक्कत है। अब वो लूप होल हो चाहे नहीं हो, उससे स्टूडेंट का फायदा हो रहा है अगर, तो क्या दिक्कत है, कर लो। सर फिर अटेम्प्ट कौन सा फिल करना है परचेज करते वक्त? मैं तो बोलूंगा कि अटेम्प्ट तो आप रिसेंट, रिसेंट मतलब जो भी सबसे सबसे आगे वाला अटेम्प्ट है, मतलब नवंबर 21 फिल कर दो। अटेम्प्ट फिल करने से आपका कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं आपको एक चीज बता दूं, हम अटेम्प्ट आपसे इसलिए पूछते ताकि हमारे रिकॉर्ड में समझ में आ जाए कि ये बच्चे का कौन सा अटेम्प्ट है। फ्रेंकली स्पीकिंग अटेम्प्ट फिल करने के लिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मैं आपको यह बता दूं कि अटेम्प्ट आप May 21 डालो, नवंबर 21 डालो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। हाँ, लिस्टिंग हमने अलग अलग दिखाई है, May 21 नवंबर 21 की अलग है, जैन 21 May 21 की अलग है। बस आपको लिस्टिंग पर ध्यान से जाना है, ठीक है। सो अटेम्प्ट जब हम पूछते हैं तो बेसिकली वो हमारी इंटरनल इंफॉर्मेशन के लिए होती है कि यार चलो ठीक है, ये बच्चा का अटेम्प्ट ये है तो हाँ चलो हमें पता है कि इस बच्चे का अटेम्प्ट कौन सा है, तो ये आगे चल के कब कब पास कैसे कैसे हो सकता है। ये हमारा एक सिर्फ एक अंदाजा रहता है एआई सिस्टम के अकॉर्डिंग कि हाँ वो हमारी इंफॉर्मेशन में रहेगा, उससे अलावा हमें अटेम्प्ट से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अच्छा आगे बढ़ते हैं। शेयर होल्डर फंड में तीन चीजें हैं, share capital, reserves and surplus, money received against share warrant. तीन चीजें हैं, share capital, reserves and surplus, money received against share warrant. अब मैं ना आगे नहीं बढ़ रहा हूं, अब मैं आगे नहीं बढ़ रहा हूं। अभी और क्या पूछ रहे हो सर, जब से हम सीरियल की इंस्टॉल करेंगे तब से 12 मंथ्स वैलिडिटी पीरियड काउंट होगा? यस, इंस्टॉलेशन डेट से काउंट होगा, इंस्टॉलेशन डेट से आपका पीरियड काउंट होगा। और जो मैंने 12 मंथ बताया था वो ऐसा होगा कि बेसिकली आपको इनिशियली 6 मंथ्स दिया जाएगा, इनिशियली 6 मंथ दिया जाएगा, फिर फर्दर 6 मंथ्स के लिए आपको हमें मेल करना पड़ेगा। तो कुल मिला के ऐसे 12 मंथ रहेंगे, ठीक है ना। जो मैंने आपको 12 मंथ का बेनिफिट बताया था वो ऐसा है कि आपको इनिशियल 6 मंथ्स के लिए वैलिडिटी मिलेगा, फिर बेसिकली ये 12 मंथ का वैलिडिटी क्यों दे रहे हैं? क्योंकि उन बच्चों के बेनिफिट के लिए कि भाई कल को अगर आपका रिजल्ट गड़बड़ा गया, आपने आगे क्लासेस आपने थोड़ी बहुत देखी भी थी, इंस्टॉल भी कर ली थी, पर आपकी एक्सपायर हो गई क्योंकि आपका तो, आप तो पीछे का ग्रुप 1 पढ़ रहे हो। अब ऐसे केस में क्या करोगे, आगे चल के आप हमें मेल करेंगे, रिक्वेस्ट डालेंगे, हमें मालूम है कि आपका तो ग्रुप 1 वापस हो गया था, आप फेल हो गए थे, हम आपका फर्दर 6 मंथ्स एक्सटेंड कर देंगे। सो बेसिकली जो वैलिडिटी है वो 12 मंथ्स का ना बोल के 6 प्लस 6 है, ये याद रखिएगा। अच्छा बेटा, अब ना पढ़ाई की बात पे आते हैं, ठीक है ना, अब पढ़ाई की बात पे आते हैं वापस। Share capital, reserves and surplus, money received against share warrant, तीन चीजें, share capital, reserves and surplus, money received against share warrant. तो अपन आते हैं सबसे पहले शेयर कैपिटल पर। तो मेरे साथ नीचे आइए, मेरे साथ नीचे आइए, यहां पर बी वन पे, बी वन में आपको मिलेगा, एक सेकेंड, अच्छा इधर आने की जरूरत नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं, छोड़ो अभी फिलहाल मत आओ, अभी मत आओ। जो शेयर कैपिटल है, आप शेयर कैपिटल में क्या दिखाएंगे? शेयर कैपिटल में आप क्या दिखाएंगे? अभी जस्ट मैंने बताया, शेयर कैपिटल से रिलेटेड इंफॉर्मेशन, क्रॉस रेफरेंस। याद करो, शेयर कैपिटल को आप क्रॉस रेफरेंस करके दिखाओगे कि भाई शेयर कैपिटल में आपका ऑथराइज कैपिटल कितना है, इशूड कितना है, इक्विटी है और प्रेफरेंस है तो बताइए, अलग अलग प्रेफरेंस का परसेंटेज बताइए, कन्वर्टेबल है कि क्यूमुलेटिव है कि नॉन कन्वर्टेबल है, फिर उसके बाद पार्टली पेड है क्या, फुल्ली पेड है तो फेस वैल्यू कितना है, वगैरह वगैरह। आप इसको क्रॉस रेफरेंस दिखाओगे शेयर कैपिटल का। अंडरस्टूड और नॉट? दूसरा, reserves and surplus, this is the very important point, this is the very important element of financial statement और बैलेंस शीट। सो इसको नीचे सम, इसको आइए नीचे समझते हैं, रिजर्व्स एंड सरप्लस कहां लिखा हुआ है। रिजर्व एंड सरप्लस लिखा हुआ है ये point number 6, a company shall disclose the following in the notes. इसमें पहला है आपका reserves and surplus, reserves and surplus. अब ध्यान से देखिए, जब आप रिजर्व एंड सरप्लस दिखाओगे तो यहां तो आपका ऊपर सिंगल अमाउंट दिखेगा, यहां तो आपका ऊपर सिंगल अमाउंट दिखेगा बेसिकली, ठीक है ना। यहां आपने रिजर्व एंड सरप्लस दिखाया, मान लो आपका रिजर्व एंड सरप्लस दिखा fifteen crore seventeen lakh five, fifteen lakh seventeen thousand five hundred, या जो भी अमाउंट है ये 1 करोड़ 51 लाख 75,000। आपने यहां पर ये अमाउंट दिखा दिया, ठीक है ना, आपने यहां पर ये अमाउंट दिखा दिया, आपके रिजर्व एंड सरप्लस का अमाउंट है 1 करोड़ 51 लाख 75,000। ये अमाउंट के अंदर क्या क्या है, कौन कौन से रिजर्व्स इंटरनली इसके अंदर कौन कौन से रिजर्व्स हैं, तो आप अंदर दिखाओगे कि भाई देखो reserve and surplus shall be classified as, इसमें कैपिटल रिजर्व कितना है, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व सीआरआर कितना है। आप जानते हो ना सीआरआर किस पे बनता है, सीआरआर आपका बनता है एक तो प्रेफरेंस शेयर के रिडम्पशन पे और एक बायबैक इक्विटी शेयर के बायबैक पे। आपका जो सीआरआर बनता है वो प्रेफरेंस शेयर के रिडम्पशन पे से बनता है। आपके ग्रुप वन Accounts में प्रेफरेंस शेयर रिडम्पशन वाला पॉइंट था, ठीक है ना। फिर सिक्योरिटी प्रीमियम, सब लोग जानते हैं सिक्योरिटी प्रीमियम कब आता है, जब हम शेयर इशू करते हैं, डिबेंचर इशू करते हैं। डीआरआर, डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व, ये आपका डिबेंचर नाम ही दिखा रहा है, डिबेंचर को रिडीम करने पर आपको डीआरआर, डिबेंचर के रिडम्पशन के रिलेटेड आपको डीआरआर बनाना पड़ता है। रीवैल्यूएशन रिजर्व, इसमें आप लिख सकते हो ए एस टेन ऑन पीपीई, आप लिख सकते हो चाहो तो। और अगर अभी आपको लिखने का वो नहीं है तो बुक जब आप प्रिंट करवाओगे, अभी कुछ दिन के लिए आप पीडीएफ नोट प्रिंट करवाओगे या जब बुक आ जाएगी तो लिख लेना ये, ठीक है ना। अभी स्क्रीनशॉट लेके रख लो, अभी आपको स्क्रीनशॉट लेके रख लेना चाहिए, ठीक है। शेयर ऑप्शन आउटस्टैंडिंग अकाउंट, इसको ना एक काम करो, इसको लिख लो ईसॉप। हमारा ईसॉप का एक चैप्टर है, ईसॉप का एक चैप्टर है, उससे रिलेटेड ये चीज है ईसॉप। तो मैं आपको जब वो चैप्टर करवाऊंगा तो तब वापस यहां पर मैं ले आऊंगा और बताऊंगा देखो ये मैंने ईसॉप के बारे में बताया था, इसका मीनिंग ये होता है, इसीलिए यहां पर ये रिजर्व एंड सरप्लस में आता है। अभी मैं जानबूझ के डिटेल में नहीं जा रहा हूं जानबूझ के, क्योंकि ईसॉप के बारे में एक अलग चैप्टर है तो मैं उसको बताना ही है वैसे इसी क्लास में, इसी मतलब इसी इसी बैच में। इसके अलावा other reserves, other reserves please specify the nature and purpose. अगर आपने कोई दूसरा रिजर्व बनाया है, जैसे रेवेन्यू रिजर्व बना दिया, जनरल रिजर्व बना दिया, तो आप उसको नाम बता दिखा दोगे। एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, that is surplus, that is surplus. Sir ये सरप्लस क्या होता है? सरप्लस मतलब आपका प्रॉफिट, जो भी आपने प्रॉफिट अर्न किया ड्यूरिंग द ईयर, उसमें से जो भी आपने जो भी आपने अप्रोप्रिएशंस किए, जो एंड में आपके पास बैलेंस ऑफ पी एंड एल बचा। तो सरप्लस मतलब balance in the statement of profit and loss, disclosing allocations and appropriation such as dividend, bonus shares, transfer to from reserve. So basically आपका जो करंट ईयर का प्रॉफिट होता है उसमें से आपने डिविडेंड बांटा, माइनस कर दो, उसमें से आपने जनरल रिजर्व में ट्रांसफर किया, उसमें से आपने आ, कुछ क्या किया, बोनस शेयर इशू किया, एंड में जो आपके पास बैलेंस बचा that is called surplus, final balance of current year profit. तो सरप्लस को अपन क्या बोलेंगे? Surplus means final balance of current year profit, current year profit, current year का प्रॉफिट का final balance. Sir reserve and surplus का भी ओनली सरप्लस कहते हैं ना? नहीं बेटा, बैलेंस शीट पर रिजर्व एंड सरप्लस ही दिखता है। रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर इस सरप्लस को पहले हम रिटेन्ड अर्निंग बोलते थे, अब उस रिटेन्ड अर्निंग को हम रिटेन्ड अर्निंग ना बोल के सरप्लस बोलते हैं। ये जो अमेंडमेंट आया है वो ये अमेंडमेंट है कि आपको हेडिंग तो रिजर्व एंड सरप्लस रखना है, उसके अंदर जो ये सरप्लस वाला पॉइंट है, पहले हम इसको रिटेन्ड अर्निंग कहते थे, अब आपका ये सरप्लस के नाम से दिखेगा, ठीक है।
A reserve specifically represented by earmarked investment shall be termed as fund. आपने ये कई बार पढ़ा है बचपन में कि अगर आप इन्वेस्टमेंट्स के अगेंस्ट एक रिजर्व क्रिएट करते हो, आपके कुछ फिक्स इन्वेस्टमेंट्स हैं, आपको हर साल पैसा इन्वेस्ट करना पड़ता है किसी फिक्स रीजन के कारण, जिसके लिए आप हर साल अपने प्रॉफिट में से एक रिजर्व क्रिएट करते हो उसी इन्वेस्टमेंट के लिए, तो उस इन्वेस्टमेंट रिजर्व को आप बोलते हो फंड बेसिकली, ठीक है ना। तो फंड और रिजर्व में फर्क क्या है? रिजर्व जब भी होता है तो आप उसको बेसिकली बोल सकते हो कि वो एक फ्री रिजर्व हो सकता है, पर फंड मतलब किसी स्पेसिफिक चीज के अगेंस्ट अगर बनाया है तो, तो इसीलिए हम डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व को डिबेंचर रिडम्पशन फंड भी बोलते हैं। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। Debit balance, debit balance of statement of profit and loss, मतलब अगर आपके पास लॉस है, debit balance of P and L मतलब loss, shall be shown as negative figure. 90% बच्चे नहीं उलझते, 90% बच्चों को पता है कि अगर पी एंड एल का डेबिट बैलेंस है, करंट ईयर में लॉस हुआ है, हमें उस लॉस को असेट साइड में नहीं दिखाना है, हमें उस लॉस को बेसिकली रिजर्व एंड सरप्लस में नेगेटिव में ही दिखाना है। पर स्टिल आज भी 10% ऐसे बच्चे हैं, आज भी इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इस चीज को सालों से पढ़ाया जा रहा है, कम से कम 5 से 6 साल पहले से ये चीज अमेंड हो चुकी है, पर बहुत सारे बच्चे बोलते हैं, मतलब 10% बच्चे ऐसे होते हैं जिनको ये नहीं पता रहता कि अच्छा जो लॉस होता है, मतलब डेबिट बैलेंस होता है जो माइनस में होता है, उसको हमें असेट में नहीं दिखाना होता है, असेट साइड ना दिखा के हमें लाइबिलिटी साइड में माइनस करके दिखाते हैं, मतलब रिजर्व एंड सरप्लस में माइनस करके दिखाना होता है, ठीक है ना, under the head surplus, surplus के अंडर ही आप माइनस में दिखाते हो। तो इसका मतलब क्या हुआ, इससे हमें क्या शिक्षा मिली सर? इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो रिजर्व एंड सरप्लस है वो माइनस में भी दिख सकता है, वो नेगेटिव भी दिख सकता है। अगर सभी का टोटल माइनस में आ रहा है तो वो नेगेटिव भी दिख सकता है। प्रथम आईसीआई के बैलेंस शीट में देखा था एम्बार्क्ड इन्वेस्टमेंट, हाँ बिल्कुल देखा होगा आईसीआई के बैलेंस शीट, बहुत सही एग्जाम्पल दिया आपने प्रथम, क्योंकि आईसीआई का तो काम ही है ना, आईसीआई के आईसीआई पैसा किससे ले रहा है? आईसीआई ऐसे ही कोई प्रॉफिट ओरिएंटेड एंटिटी तो है नहीं, आईसीएआई प्रॉफिट ओरिएंटेड एंटिटी तो है नहीं, ठीक है ना। आईसीआई अपना पैसा कहां से कमाता है? मेंबर्स और स्टूडेंट्स, तो उसको वो पैसा अप्लाई करना है कहीं ना कहीं किसी ना किसी कारण से, तो डेफिनेटली आईसीआई के कुछ इंपॉर्टेंट इन्वेस्टमेंट्स होते हैं, तो उन इन्वेस्टमेंट्स के अगेंस्ट, अगेंस्ट उनको फंड बनाना पड़ता है, तो उस इन्वेस्टमेंट को बोलते हैं एम्बार्क्ड इन्वेस्टमेंट्स।
So reserve and surplus can be negative. अच्छा, तीसरा क्या है यहां पर? Money received against share warrant. Money received against share warrant, sir ये क्या होता है, कोई बताएगा? Share warrant, money received against share warrant, कोई बताएगा मुझे? Money received against share warrant कोई बताएगा मुझे? Money received against share warrant कोई मुझे बताएगा क्या है इसका मतलब? एप्लीकेशन मनी का सर नहीं, एप्लीकेशन मनी नहीं, money received against share warrant, ये वाला शेयर वारंट के अगेंस्ट में फ्यूचर में पार्टी को मनी देंगे। नहीं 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 नहीं, उल्टा बोल दिया निधि कुमारी, गलत बोला। The fund which has expired but due balance is received in current year. No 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 no, मुझे लगा पता होगा। Amount received against bearer document that is share warrant. Yes yes yes, but what to do with this? Sai Radri आपका आंसर सही है, पर इसका करेंगे क्या? अमाउंट रिसीव्ड हो गया, करेंगे क्या? हम उसको शेयर होल्डर फंड में क्यों दिखा रहे हैं? हम इस मनी रिसीव्ड को शेयर होल्डर फंड के अंदर क्यों दिखा रहे हैं? ये शेयर होल्डर का पैसा है क्या? हाँ, तो कैसे? Shares yet to be allotted, very good. Amount received against bearer document that is share warrant. Money received against share warrant का मतलब ये होता है कि आज मैं एक बियरर डॉक्यूमेंट, मतलब आज मैं एक पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट पे लिख के दे रहा हूं कि मैंने तुमसे एक लाख रुपए लिए इतने शेयर्स के हिसाब से, पर मैं तुम्हें शेयर इशू करूंगा छह महीने बाद, ठीक है ना, मैं तुम्हें सिक्स मंथ्स बाद इशू करूंगा, पैसे मैंने तुमसे ले लिए। ये जो डॉक्यूमेंट है ये बियरर है, मतलब इसको तुम किसी और के नाम पे भी ट्रांसफर कर सकते हो। छह महीने बाद जो भी ये डॉक्यूमेंट मेरे पास लेके आएगा मैं उसको शेयर इशू कर दूंगा। मतलब मैंने पैसे पहले से ही लेके रखे हैं, आगे चल के मैं शेयर इशू करूंगा। तो मैं इसको शेयर होल्डर फंड में क्यों दिखा रहा हूं? क्योंकि कहीं ना कहीं ये पैसा अभी मेरी लाइबिलिटी नहीं है, मुझे वापस नहीं करना है। अगर मुझे इसको वापस करना होता तो मैं इसकी लाइबिलिटी दिखाता, मैं उसको शेयर होल्डर फंड में नहीं दिखाता। मैं ये कह रहा हूं कि ये पैसा तो कहीं ना कहीं हमारी कंपनी में ही लगेगा, ये शेयर होल्डर का ही पैसा है, शेयर होल्डर का पैसा मतलब कैपिटल है, तो इसीलिए हम इसको शेयर होल्डर फंड में दिखा रहे हैं। ठीक है, ओके। शेयर्स अभी इशू नहीं कर बट मनी ले लिया है, बिल्कुल ठीक बात, वेरी गुड। सो इसीलिए हम इसको शेयर होल्डर फंड में दिखाते हैं। तो आपको ये पॉइंट शेयर होल्डर फंड वाला पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। Second point, share application money pending allotment, same point, आपने शेयर्स इशू किए, आपने शेयर एप्लीकेशन मनी बुलवाया, आपका ओवर सब्सक्रिप्शन नहीं हुआ है, मैं ये नहीं बोल रहा हूं ओवर सब्सक्रिप्शन हुआ है, आपने शेयर एप्लीकेशन मनी ले लिया है बट विद इन 15-16 डेज या जो भी आपका अलॉटमेंट प्रोसीजर है अभी आपका कंप्लीट नहीं हुआ है, जब आप अलॉटमेंट कर लोगे तो यही आपका share application money share capital में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है ना, share application money share capital में कन्वर्ट हो जाएगा। अब आप बोलोगे sir share application money pending allotment और share money received against share warrant, sir ये तो एक ही हुआ। मैं बोलूंगा एक छोटा सा डिफरेंस है, money received against share warrant में आपके पास जो डॉक्यूमेंट है, बेरा डॉक्यूमेंट, आप किसी और के नाम पे ट्रांसफर कर सकते हो, पर share application money pending allotment मतलब ये हो चुका है कि अब तो शेयर आपको ही अलॉट होंगे, किसी और को अलॉट नहीं होंगे। ठीक है, याद रखिएगा। तो share application money pending allotment मतलब मैं कंपनी मुझे ही शेयर इशू कर सकती है क्योंकि मैंने शेयर एप्लीकेशन मनी दिया अपने नाम से। Money received against share warrant मतलब मैंने मान लीजिए कंपनी को शेयर इशू पैसा दिया, मुझे कंपनी ने वारंट दिया, शेयर वारंट, वो शेयर वारंट मैं किसी और को सेल भी कर सकता हूं प्रॉफिट लॉस पे, तो ये ट्रांसफरेबल होता है शेयर वारंट। ठीक है बेटा, आपकी आज की नेक्स्ट क्लास जो होगी वो 10:45 पर होगी ईआईएस की, पवन गाहुकर सर की। सो, मेरी क्लास के बाद आपकी आज की ईआईएस की क्लास स्टार्ट हो रही है। Pawan Gahukar sir will take the subject from today itself, ठीक है ना। बट पवन गाहुकर सर की क्लास के बाद आपकी कोई और क्लास आज नहीं होगी। मैंने बोला था कि धीरे धीरे सारी क्लासेस स्टार्ट होती जाएंगी। सो फोर्टीन से प्रॉपर स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, non current liabilities, non current liabilities में चार चीजें हैं, long term borrowing, deferred tax liabilities, long term provisions, non current assets. चार चीजें हैं, long term borrowings, deferred tax liability. एक काम करो, डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी पे लिख लीजिए ए एस ट्वेंटी टू, AS 22 deferred tax liability पे लिख लीजिए AS 22। ये जो डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी है ये AS 22 के जरिए दिखाई जा रही है। हम जब AS 22 पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा। लॉन्ग टर्म बोरोइंग क्या होता है? लॉन्ग टर्म बोरोइंग बेसिकली जो भी हमने लॉन्ग टर्म लोन्स लिए हैं, बैंक लोन्स लिए हैं, डिबेंचर्स इशू किए हैं, तो लॉन्ग टर्म लोन्स में आपके बैंक लोन्स, डिबेंचर्स एक्सेट्रा। मैं एक्सेट्रा इसलिए लिख रहा हूं कि जरूरी नहीं कि बैंक लोन्स और डिबेंचर्स ही हो, बॉन्ड्स, बॉन्ड्स, ठीक है ना, ये सब आ जाएंगे, ठीक है। सो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में बैंक लोन्स हो गए, डिबेंचर्स हो गए, बॉन्ड्स हो गए, जो भी आपके डेट फंड्स, जिसको आप डेट फंड बोल, डेट बोलते हो ना, डेट, डेट इक्विटी रेशियो निकालने के लिए डेट बोलते हो, डी, डी ई बी टी, कुछ लोग डेप्ट बोलते हैं, मैं भी पहले उसको डेप्ट बोलता था, कोई हंसने वाली बात नहीं है, ठीक है, अपना अपना है। सो डेट, डेट फंड्स, जो भी डेट होते हैं आपके लॉन्ग टर्म बोरोइंग वो मानी जाती है। फिर दूसरा long term provisions, long term provisions, sir ये लॉन्ग टर्म प्रोविजंस में क्या आता है? इनकम टैक्स का प्रोविजन आता है क्या? नहीं नहीं नहीं। लॉन्ग टर्म प्रोविजन में जैसे मान लीजिए आपने ग्रेचुइटी का प्रोविजन क्रिएट करना शुरू किया, ग्रेचुइटी प्रोविजन और अदर रिटायरमेंट बेनिफिट्स, मतलब ग्रेचुइटी कब दी जाती है? रिटायरमेंट के टाइम पर। आज कंपनी ये सोच के चल रही है कि भैया कोई भी इंप्लॉय जब रिटायर होगा after some of years, after some of the years, after serving some of the period, तो हमें उसको उस टाइम पे ग्रेचुइटी पे करना है। या हो सकता है ग्रेचुइटी ना हो तो ग्रेचुइटी के अलावा कोई दूसरी कोई चीज हो, लीव इनकैशमेंट हो। सो उसका प्रोविजन कंपनी आज ही बना के चलती है। इसके लिए प्रोविजन बनाना जरूरी होता है क्या? हाँ, AS 15 मैंडेटरी करता है इसके लिए, बट आपके सिलेबस में AS 15 है नहीं। सो AS 15 का नाम है एम्प्लॉय बेनिफिट्स। तो ग्रेचुइटी का प्रोविजन बनाना जरूरी होता है या फिर रिटायरमेंट बेनिफिट्स का प्रोविजन बनाना जरूरी होता है, जो कि लॉन्ग टर्म प्रोविजन होते हैं, ऐसा नहीं कि इमीडिएटली आपका एम्प्लॉय जाने वाला है, ठीक है। एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड किसी ने बोला, तो एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड जो होता है ईपीएफ, वो लॉन्ग टर्म नहीं होता है बेटा, वो शॉर्ट टर्म होता है। हाँ, लॉन्ग टर्म तब हो सकता है जब आप खुद वो फंड मेंटेन कर रहे हो। जनरली जो ईपीएफ काटा जाता है एम्प्लॉय की सैलरी से और एम्प्लॉयर जब अपना मिला के जमा करता है गवर्नमेंट ट्रेजरी में, तो वो शॉर्ट टर्म नेचर का होता है। शॉर्ट टर्म मींस हमारे लिए वो शॉर्ट टर्म है, कंपनी के लिए, कंपनी को तो पे करना पड़ेगा अभी के अभी, ठीक है ना। लॉन्ग टर्म तब होगा जब हमारे लिए वो 12 महीने से ज्यादा पीरियड के बाद पे करना पड़े। अदर नॉन करंट असेट्स नहीं है यहां पर, नॉन करंट लाइबिलिटीज है।
अदर नॉन करंट लायबिलिटीज, और ऐसी कोई भी लायबिलिटी जो इन तीन कैटेगरी में नहीं आ रही तो वो अदर नॉन करंट लायबिलिटी की कैटेगरी में आएगी। दो मिनट नीचे आ जाइए, ये देखिए आपका नॉन करंट लायबिलिटी का सेक्शन, ये नॉन करंट लायबिलिटी का सेक्शन। नॉन करंट लायबिलिटी के सेक्शन में आपके लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, आपके लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स जो दिख रहे हैं, आपकी अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज जो दिख रही हैं, अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज में आपके ट्रेड पेबल्स एंड अदर्स। अरे लॉन्ग टर्म क्रेडिटर्स, अगर जनरली क्रेडिटर्स को कहां डालते हो, करंट में डालते हो। जनरली क्रेडिटर्स को कहां डालते हो, करंट में डालते हो। पर अगर आपके लॉन्ग टर्म क्रेडिटर्स है तो ट्रेड पेबल्स हैं, बिल्स पेबल हैं, अगर आपने बारह महीने से ज्यादा पीरियड का बिल बनाया तो so basically long term creditors जो होते हैं वो आपके अदर नॉन करंट लायबिलिटी में दिख सकते हैं। प्रोविजन में प्रोविजन फॉर एम्प्लॉय बेनिफिट्स और other provisions, other type of provision अगर कुछ हुआ तो ऐसा। लॉन्ग टर्म बोरोइंग में क्या क्या आएगा, बॉन्ड्स डिबेंचर्स को अलग से दिखाओगे, अगर बैंक से टर्म लोन लिया है तो अलग से दिखाओगे, अगर किसी बैंक के अलावा किसी दूसरी पार्टी से टर्म लोन लिया है, लोन लिया है तो वो अलग से दिखाओगे। डेफर्ड पेमेंट लायबिलिटीज, डिपॉजिट्स, अगर आपने पब्लिक डिपॉजिट्स एक्सेप्ट किए हैं, कंपनी लॉ में आपने पब्लिक डिपॉजिट पढ़ा होगा। रिलेटेड पार्टी से अगर आपने लोन लिए हैं। Long term maturity of finance lease, finance lease इसको कर दो ए एस नाइनटीन, ए एस नाइनटीन। अगर आपने कोई एसेट फाइनेंस लीज पर लिया है जिसका पैसा आपको बारह महीने बाद पे करना है, ठीक है, तो वो आपका अमाउंट आ जाएगा other type of loans. Further classified as secured, unsecured, ये जितने भी आपने ऊपर दिखाए हैं इसमें सिक्योर्ड कितने हैं, अनसिक्योर्ड कितने हैं वो बताओगे। गारंटी बाय डायरेक्टर्स, इस लोन, ये जो आपने जितने भी लोन लिए हैं इसमें किसी डायरेक्टर ने आपके बिहाफ पे गारंटी तो नहीं दिया, या डायरेक्टर को एप्लीकेंट तो नहीं है, ठीक है। सर ये क्या है सब, ये सब डिस्क्लोजर्स है कि आपने ये लोन तो ले लिए पर हमें यूजर को पता होना चाहिए कि इसके अगेंस्ट डायरेक्टर ने गारंटी दिया है कि नहीं, इसके अगेंस्ट सिक्योर्ड लोन्स कितने हैं, अनसिक्योर्ड लोन्स कितने हैं, मतलब रिस्क कितने पे है और कितने पे कम है। टाइप ऑफ रीपेमेंट, इन लोन्स का रीपेमेंट शेड्यूल क्या है, ठीक है ना, मतलब कुछ कोई पंद्रह साल का होगा, कोई बीस साल का होगा, कोई वर्किंग कैपिटल लोन हो सकता है। Period and amount of default as on balance sheet date, अगर कोई हमने कंपनी ने अगर कोई डिफॉल्ट किया है तो कितने अमाउंट का डिफॉल्ट किया है और वो पी-, कितने पीरियड से चल रहा है, दो महीने, चार महीने, दो साल, चार साल, पांच साल वगैरह वगैरह। तो ये सारे सारे डिस्क्लोजर आपको देने पड़ते हैं। तो ये नॉन करंट लायबिलिटी का आपका जनरल इंस्ट्रक्शंस हो गया। आई होप आप इस पॉइंट को समझ गए होंगे। सो देखिए कैसे लिंकिंग की हमने, बैलेंस शीट के फॉर्मेट के अंदर जो हेड्स दिए हुए हैं हमने उन हेड्स को पढ़ा, उन हेड्स के अंदर जो सब हेड होते हैं हमने उनको देखा कि अच्छा हाँ सब हेड में क्या क्या है, और सब हेड में जैसे लॉन्ग टर्म बोरोइंग है तो हमने पढ़ा भाई लॉन्ग टर्म बोरोइंग में क्या क्या आता है, फिर हमने उसके जनरल इंस्ट्रक्शंस पढ़ लिए, ठीक है ना। Deferred tax liability A S twenty two से कनेक्टेड है, तो जब मैं ए एस ट्वेंटी टू पढ़ाऊंगा तब तब का तब बता दूंगा। Other other long term liabilities या अदर करंट लाइबिलिटीज आपकी जो हो गए उसमें क्या क्या आएगा, प्रोविजंस में क्या क्या आएगा, ये सब हमने कनेक्ट किया, ठीक है ना। अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज बोलेंगे या फिर अदर नॉन करंट लाइबिलिटीज बोलेंगे, एक ही बात है। सर एम्बार्क्ड इन्वेस्टमेंट एक बार से बता दीजिए। एम्बार्क्ड इन्वेस्टमेंट मींस अगर आपने कोई इन्वेस्टमेंट किया है किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए, फॉर एग्जाम्पल मुझे आगे चल के पैसा दस साल बाद वो पैसा मुझे अपने कुछ कैपिटल एक्सपेंडिचर करना है, दस साल बाद मुझे एक कैपिटल एक्सपेंडिचर करना है जिसके लिए मैं आज से ही एक इन्वेस्टमेंट करता जा रहा हूं कहीं बाहर। दस साल बाद वो इन्वेस्टमेंट मैं पैसा बेच दूंगा और पैसा रियलाइज करूंगा और मैं उससे कैपिटल एक्सपेंडिचर करूंगा, ठीक है ना। तो वो इन्वेस्टमेंट जो मैं आज कर रहा हूं उसको मैं एम्बार्क्ड इन्वेस्टमेंट बोलूंगा और उसके अगेंस्ट मैं आज एक रिजर्व भी क्रिएट करूंगा कि भैया ये इन्वेस्टमेंट करने के लिए मैं प्रॉफिट में से पैसा निकालता जा रहा हूं। ये होता है एम्बार्क्ड इन्वेस्टमेंट। निधि अग्रवाल, ठीक है। अच्छा, सो ये हो गया आपका नॉन करंट लाइबिलिटीज। गाइस मुझे लगता है आज हमें यहीं पर ओवर करना है। आपको घर से क्या पढ़ के आना है? घर से आप मतलब घर से मतलब आप घर पे ही हो यार, एक तो ना साला वो फेस टू फेस वाली ना बात समझ मतलब वो आदत गई नहीं है एक्चुअली। वो घर से क्या पढ़ के आना है, अच्छा आप घर पे ही हैं, मतलब आपको लेक्चर के बाद क्या पढ़ना है, आपको अगले लेक्चर से पहले क्या पढ़ के आना है, आपको अगले लेक्चर से पहले बैलेंस शीट का रिमेनिंग जो फॉर्मेट है वो पढ़ के आना है, और जो ये बी वन कैटेगरी है ये बी वन कैटेगरी को एक बार कंप्लीट करके आना है, ठीक है ना। अगर आप बाकी का एडिशनल पढ़ना चाहते हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आपको मिनिमम इतना पोर्शन पढ़ के आना है, मतलब बैलेंस शीट का रिमेनिंग फॉर्मेट आपको एक बार देख के आना है, और आपको ये बी वन कैटेगरी जितनी भी है मतलब पी एंड एल से पहले तक का पॉइंट्स वो आपको सारा पढ़ के आना है, ठीक है बेटा, ठीक है। अब पूछिए आप अपने डाउट्स, अगर आपको कोई डाउट्स है तो आप पूछिए। फिलहाल हम आज के लेक्चर का जो कंटेंट वाला डिस्कशन वाला पार्ट है वो हम यहीं पर एंड कर रहे हैं, यहीं पर एंड कर रहे हैं। टेल मी, हम जो भी प्रोविजन करते हैं उनका जो यूज है वो शेयर होल्डर्स को बताना जरूरी होता है क्या? हाँ, बिल्कुल, जो भी हम प्रोविजन करते हैं, आप अगर कोई भी प्रोविजन बनाते हो तो उसका हमें डिस्क्लोजर दिखाना पड़ता है। तो ये जो हम डिस्क्लोजर दिखाते हैं, यही तो रीजन, ये डिस्क्लोजर ही तो, डिस्क्लोजर के थ्रू ही तो हम बता रहे हैं शेयर होल्डर्स को कि हमने ये प्रोविजन क्यों बनाया है, क्योंकि पैसा तो कहीं ना कहीं शेयर होल्डर्स का है। तो आप जो भी प्रोविजन बनाते हो उसका हमें दिखाना पड़ता है कि हम ये प्रोविजन क्यों कर रहे हैं। और बिल्कुल यही तो डिस्क्लोजर में दिखाना पड़ता है ना बेटा, कि आप ये प्रोविजन क्यों कर रहे हो, आपको ये प्रोविजन के रिगार्डिंग किसके कोई कोई लॉ कह रहा है कि आपको प्रोविजन बनाओ, आपकी कोई लीगल रिक्वायरमेंट है, कोई कॉन्ट्रेक्चुअल रिक्वायरमेंट है जिसके कारण आपको प्रोविजन बनाना पड़ रहा है, तो इसके डिस्क्लोजर के तहत, डिस्क्लोजर के थ्रू ही तो शेयर होल्डर्स को मालूम पड़ता है ना। ठीक है, सो साई रांद्री, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। टेल मी द थिंग, आपको अगर कोई और डाउट हो बच्चों मुझे बताइए, एंड रेज योर हैंड्स अगर आज की क्लास समझ में आई, आज की क्लास अगर लॉजिकल लगी। लॉजिकल इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आज हमने ये चार पॉइंट्स पर भी डिस्कशन किया। आज की क्लास लॉजिकल इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि हमने आज SCHEDULE III स्टार्ट किया, तो हो सकता है कुछ पॉइंट्स आपको लगा हो कि यार SCHEDULE III में हमने पहले ये चीज़ हमने इतनी डिटेल में शायद नहीं पढ़ी थी, और पढ़ी थी तो, तो भी कोई दिक्कत नहीं। तो रेज योर हैंड्स अगर आपको आज की क्लास अच्छे से समझ में आई, रेज योर हैंड्स अगर आपको आज कुछ नया सीखने को मिला। मैं भी अपने हैंड्स को रेज कर देता हूं, पर ये रेज हैंड्स कहां से होते हैं? ये क्या चीज है? ये, ये वाले साइन को क्या बोलते हैं? ये वाले साइन को क्या बोलते हैं जो मैंने अभी डाला है चैट पे, ऐसा वाला? पता नहीं, वो मेरे को हैंड्स नहीं मिल रहे मेरे, मिल गया। सर आज का स्टार्टिंग का सिखाया नोटबुक में लिखा है क्या? मतलब स्टार्टिंग का सिखाया नोटबुक में लिखा है मतलब मैं समझा नहीं, पता नहीं, अपने अपने साइन डालते जा रहे हो, मेरे को इसका मतलब भी नहीं बता रहे हो। इसका मतलब वो होता है क्या, एटीट्यूड, स्वैग टाइप, ऐसा कुछ? चलिए क्लास ओवर करें, बताओ बच्चों। चलो मैं क्लास ओवर करता हूं, अगर आपको कोई भी डाउट हो आप मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हो।
गुड मॉर्निंग गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी एकदम अच्छा हूँ। सॉरी फॉर बीइंग लेट, इसीलिए मैंने पहले से ही आ, एक नोटिस डाल दिया कि भाई आज की क्लास पंद्रह मिनट थोड़ा सा लेट होगी। Very good morning guys. Snehal, Ashlesha, CA aspirants, जो भी नाम होगा आपका, Nitesh Kumar, Nikita Thorat, good morning to everyone. अच्छा जी, शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का सेशन शुरू करने से पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि कल के सेशन में आपको कोई डाउट तो नहीं है? <coughs> सॉरी सॉरी कल के सेशन में आपको कोई डाउट तो नहीं है? और एक बार अपन कल का सेशन जो भी डिस्कस किया था वो एक बार रिवाइज कर लेते हैं जल्दी क्विकली, पाँच से दस मिनट के अंदर। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। बाकी बच्चे भी जुड़ते जा रहे हैं। अजय, धरती, स्मिता, निधि अग्रवाल, ध्रुव, अदिति, ऐश्वर्या और बम बम चौधरी। <laughs> बम बम चौधरी सर ये रेगुलर क्लास है? हाँ बेटा ये रेगुलर क्लास है। और मैं आपसे पूछूंगा बेटा आपका ये नाम है बम बम कि आपने अपना ये शॉर्ट ऐसे ही निक नेम रखा है? बम बम चौधरी, वाह। चलो, आवाज क्लियर आ रहा है कि नहीं आ रहा है आपको? एक बार क्लियर कर दो मुझे। आवाज, साउंड प्रॉब्लम तो नहीं है? साउंड प्रॉब्लम तो नहीं है बेटा? नहीं, नेम है मेरा। वाह यार, बहुत बढ़िया नाम है, रियली नाइस नेम। मतलब बम बम चौधरी बहुत अच्छा नाम हुआ। Okay, voice is clear.
चलिए एक रिवीजन करते हैं SCHEDULE III का। SCHEDULE III में हमने क्या पढ़ा था, चलो एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि हमने SCHEDULE III में क्या-क्या पढ़ा था। पॉइंट नंबर 1 हमने पढ़ा SCHEDULE III कंपनीज एक्ट 2013 का हिस्सा है। उसमें हमने पढ़ा कि SCHEDULE III में 3 डिविजन्स होते हैं, division 1, division 2, division 3। Division T, division 1 is applicable for those companies who are required to comply with accounting standard rules 2006. Division 2 applies for those companies who are required to accounting, uh, who are required to comply with the Acc-, Indian Accounting Standard Rules 2015, मतलब जो Ind AS लगाती है। और division 3 applies for banking and insurance companies. हमारे सिलेबस में डिवीजन 1 एप्लीकेबल है। डिवीजन 1 में format of balance sheet, format of P and L, ठीक है, और डिफरेंट जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए, दिए गए हैं और डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स बताई गई हैं। डिवीजन 2 और डिवीजन 3 में भी फॉर्मेट्स बताए गए हैं जो कि थोड़े से स्लाइट चेंजेस, चेंज्ड है, ठीक है। हम आते हैं SCHEDULE 1 के डिवीजन, अ, SCHEDULE III के डिवीजन 1 में। SCHEDULE III का डिवीजन 1 4 हिस्सों में हमने क्लासिफाई किया है। We have classified it in 4 parts. Part number 1, general instructions for the preparation of financial statements complied with AS, मतलब ओवरऑल जनरल इंस्ट्रक्शंस। दूसरा पार्ट 2, पार्ट 2 इज लाइक बैलेंस शीट का फॉर्मेट और general instructions for the preparation of balance sheet. 3, statement of profit and loss and general instructions for the preparation and presentation of profit and loss. Fourth, general, general instructions for the preparation of और presentation of consolidated financial statements. Voice low है, वॉइस लो है, एक सेकेंड होल्ड करो। अगर वॉइस लो है तो 2 मिनट रुक जाओ, 2 मिनट रुक जाइए, मैं वॉइस का एक बार देख लेता हूं। अच्छा जी, अब, अब मुझे बताओ, मेरे हिसाब से अब थोड़ा सा वॉइस इशू नहीं होगा, अब थोड़ा सा ज्यादा आ रहा होगा वॉइस। अच्छा, तो आगे बढ़ते। तो पहला पॉइंट हम देखते हैं, पहला वाला जो पार्ट है that is general instructions for the preparation of financial statements of a company required to comply with AS. सबसे पहले हमने इसमें रिक्वायरमेंट क्या पढ़ी थी कि हर कंपनी, हर वो कंपनी जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाती है, shall prepare the balance sheet, profit and loss वगैरह एज पर द SCHEDULE III। उसको SCHEDULE III अप्लाई करना पड़ेगा, उसको SCHEDULE III अप्लाई करना पड़ेगा। Shall prepare its financial statements in accordance with this schedule.
दूसरा पॉइंट जो सबसे इंपॉर्टेंट था कि डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट जो एएस के फॉलो करने पड़ते हैं एंटिटीज को, उसके अलावा जो डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स इस SCHEDULE में है वो एडिशनल है, सब्सटीट्यूट नहीं है। मतलब आपको दोनों डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स फॉलो करने पड़ेंगी। इसमें किसी ने डाउट पूछा था तो मैंने क्लियर किया था कि अगर मान लीजिए किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे, किसी पर्टिकुलर आइटम पे एएस के अकॉर्डिंग प्रेजेंटेशन और SCHEDULE के अकॉर्डिंग, SCHEDULE 3 के अकॉर्डिंग प्रेजेंटेशन में कुछ कॉन्ट्राडिक्शन है तो हम एएस का प्रेजेंटेशन फॉलो करेंगे। अच्छा, फिर हमने देखा कि SCHEDULE 3 कहता है कि जो जो आइटम आप फेस पे दिखाओगे प्रॉफिट एंड लॉस में, बैलेंस शीट में, आप उसका क्रॉस रेफरेंस नोट के द्वारा बताओगे। आप बताएँगे नोट करके, नोट, नोट में आप उसको बताओगे कि उसका एग्रीगेशन आपने कैसे कैसे किया, उसमें क्या क्या चीजें हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंटली हमने टर्नओवर के बेसिस पर राउंडिंग ऑफ रूल्स पढ़े थे। हमने पढ़ा था कि turnover if less than 100 crore तो हम अपने फिगर्स को राउंड ऑफ कर सकते हैं to, to the nearest hundreds, nearest thousands, nearest lakhs और नियरेस्ट, uh, मिलियंस, ठीक है ना, नियरेस्ट मिलियंस। उसके बाद अगर हमारा टर्नओवर 100 करोड़ टच हो जाए या ज्यादा हो जाए तो हंड्रेड्स और थाउजेंड्स जो था वो हट जाएगा, सिर्फ नियरेस्ट लैक्स, मिलियंस और क्रोर्स। और हमें इसको कंटिन्यूअस बेसिस पे, कंसिस्टेंट बेसिस पे हमें यूनिफॉर्मली इसको फॉलो करना है जब तक हमारा थ्रेशोल्ड लिमिट ना बदल जाए, ठीक है। ओके तनु, SCHEDULE 3 चल रहा है बेटा। फिर हमने बोला था कि भाई SCHEDULE 3 कहता है कि जब आप करंट ईयर का फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाते हो तो आपको साथ-साथ कंपैरेटिव फिगर्स भी दिखाने पड़ते हैं, ठीक है, ये मैंडेटरी है दिखाना। ये हो गया हमारा जनरल इंस्ट्रक्शंस प्रॉपरली। उसके बाद हम आए थे बैलेंस शीट के फॉर्मेट पे। बैलेंस शीट के फॉर्मेट में मैंने आपको बताया था सबसे पहले तो दो चीजें, इक्विटी एंड लायबिलिटीज ऊपर और नीचे असेट्स। फिर इक्विटी एंड लायबिलिटीज के अंदर चार चीजें, इक्विटी एंड लायबिलिटीज के अंदर चार चीजें याद आना चाहिए। इक्विटी एंड लायबिलिटीज के अंदर चार चीजें, पहला, पहला शेयर होल्डर्स फंड, दूसरा share application money, pending allotment, pending allotment, pending allotment, pending allotment, तीसरा, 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 तीसरा share application money pending allotment हो गया, तीसरा नॉन करंट लायबिलिटीज, चौथा करंट लायबिलिटीज। अब share capital, share holder fund के नीचे, शेयर होल्डर फंड के अंदर सब हेडिंग तीन टाइप की, पहला शेयर कैपिटल, दूसरा रिजर्व्स एंड सरप्लस, तीसरा money received against share warrants. उसके बाद share application money pending allotment, ये अपने आप में बस सिंगल हेडिंग है। Third non current liabilities, non current liabilities में चार चीजें थी सब हेडिंग में, पहला लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, दूसरा डेफर्ड टैक्स लायबिलिटीज जो कि एएस 22 के अकॉर्डिंग आएगा, तीसरा, तीसरा क्या था long term provisions, I think long term, हाँ लॉन्ग टर्म प्रोविजंस, और चौथा other non current liabilities, other non current liabilities. I hope आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। अच्छा, क्लियर बेटा? करंट लायबिलिटीज को हमने शायद अभी तक नहीं देखा था, पर हमने नीचे कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस में हमने देखा था कि भाई जैसे रिजर्व्स एंड सरप्लस हो गया, तो जब आप रिजर्व्स एंड सरप्लस दिखाओगे फेस पे बैलेंस शीट के, तो उसका क्रॉस रेफरेंस नोट के थ्रू दिखाओगे और नोट में अंदर दिखाओगे कि भाई आपके रिजर्व्स एंड सरप्लस में क्या-क्या शामिल है, जैसे कैपिटल रिजर्व है, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व है, डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व है, ठीक है ना, सिक्योरिटी प्रीमियम है, ईसो, ईसो आउटस्टैंडिंग मतलब जो एम्प्लॉय आउटस्टैंडिंग ऑप्शन जो अगर है, मैंने अभी उसके बारे में बस ईसॉप लिख दिया है, रीवैल्यूएशन सरप्लस है जो कि ए एस टेन के, अ, के थ्रू जनरेट होता है, और अगर कोई और रिजर्व बनाया है जैसे जनरल रिजर्व बना दिया, स्टैट्यूटरी रिजर्व बना दिया, इन्वेस्टमेंट अलाउंस रिजर्व बना दिया, रेवेन्यू रिजर्व बना दिया, अगर ऐसा कोई और रिजर्व आपने बनाया तो वो भी बता देंगे। इसके अलावा आप दिखाएंगे सरप्लस, सिर्फ नाम रहेगा सरप्लस। ये सरप्लस का मतलब क्या होता है? सरप्लस मतलब करंट ईयर का जो प्रॉफिट आपने अर्न किया है after distributing dividend, after deducting bonus shares, अगर आपने करंट ईयर में से बोनस इश्यू किया है तो, अगर आपने करंट ईयर में डिविडेंड पे करने के बाद, बोनस पे करने के बाद आपके पास जो भी प्रॉफिट में बच गया, that is called your surplus. Even अगर आपका नेगेटिव फिगर आ रहा है तो भी आपका सरप्लस दिखेगा नेगेटिव में, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हमने देखा था नॉन करंट लायबिलिटीज में जो हमारे चार हेड हैं, पहला लॉन्ग टर्म बोरोइंग, दूसरा डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी। तो डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी का तो अलग से कुछ हमने करने की जरूरत नहीं है, वो तो एक सिंगल आइटम रहता है। उसके बाद लॉन्ग टर्म प्रोविजंस और अदर नॉन करंट लायबिलिटीज, तो उसके केस में हमने देखा था कि भाई long term borrowings, long term borrowings आपको जब दिखानी है तो आप उसमें भी नोट में जब उसका नोट दिखाओगे तो क्रॉस रेफरेंस करके आप अलग-अलग क्लासिफाई करोगे कि भाई डिबेंचर्स कौन से हैं, डिबेंचर्स है तो अलग से दिखाओ, बॉन्ड्स है तो अलग से दिखाओ, सिक्योर्ड, अ, बैंक लोन है तो अलग से दिखाओ, अदर पार्टी से लोन है तो अलग से दिखाओ, रिलेटेड पार्टी से लोन है तो अदर से दिखाओ, दिखाओ, डायरेक्टर से लोन है तो अदर से दिखाओ, ठीक है ना, डिपॉजिट्स है तो अलग, अदर से दिख, अलग से दिखाओ, फाइनेंस लीज वाला पोर्शन है तो वो भी एक तरीके से लॉन्ग टर्म बोरोइंग हो गया तो उसको अलग से दिखाओ, और अदर लोन्स। फिर इसमें आप दिखाओगे कि सिक्योर्ड पोर्शन कितना है, अनसिक्योर्ड पोर्शन कितना है, डायरेक्टर के द्वारा गारंटी कितना लिया हुआ है, दिया हुआ है, रीपेमेंट के टर्म्स क्या हैं, आपने कोई डिफॉल्ट तो नहीं किया, ये सब आपके डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स हैं। अदर नॉन करंट लायबिलिटीज में मेजरली हमने बोला था कि भाई जैसे ट्रेड पेबल्स होते हैं जो कि करंट में नहीं आ सकते, जो कि करंट लायबिलिटी के नहीं हो सकते ट्रेड पेबल्स, तो आप वो दिखाएंगे, और कुछ अदर आइटम अगर है तो। प्रोविजंस में एम्प्लॉय बेनिफिट्स के रिटायरमेंट बेनिफिट प्रोविजंस जो कि लॉन्ग टर्म नेचर के हैं तो प्रोविजंस में वो आ जाएंगे, और अगर कुछ अदर होगा तो वो आ जाएगा। अच्छा गाइज, आई होप आपको इतना पोर्शन समझ में आया होगा। अब अपन बढ़ते हैं आगे। यहां तक अगर आपको कोई डाउट हो तो पूछ लीजिए, अदरवाइज अब मैं आगे बढ़ रहा हूं, दैट इज यहां से शुरू कर रहा हूं करंट लायबिलिटी से। अब मैं स्टार्ट कर रहा हूं करंट लायबिलिटी से।
अब मैं स्टार्ट कर रहा हूं करंट लायबिलिटी से। अब ध्यान से देखिए, करंट लायबिलिटी में भी चार चीजें हैं, नॉन करंट लायबिलिटी में चार चीजें थी ना, long term borrowing, deferred tax liabilities, long term provisions और अदर। वैसे ही करंट लायबिलिटी में चार चीजें हैं। पहला शॉर्ट टर्म बोरोइंग, ठीक है, शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स। दूसरा trade payables, trade payables, trade payables जो करंट नेचर के होंगे, जो नॉन करंट नेचर के होंगे वो तो चले गए ऊपर other current, other non current liabilities में। तीसरा अदर करंट लायबिलिटीज और चौथा शॉर्ट टर्म प्रोविजंस, ठीक है ना। किसी का जवाब क्यों नहीं आ रहा है मुझे? किसी का जवाब क्यों नहीं आ रहा है मुझे? कोई जवाब नहीं दे रहे हो, डाउट है कि नहीं है? तो करंट लायबिलिटीज में चार चीजें, पहला शॉर्ट टर्म बोरोइंग, दूसरा ट्रेड पेबल। अब ट्रेड पेबल को देखो क्या दिखाया उन्होंने, ट्रेड पेबल को भी आपको सब क्लासिफाई करना है दो हिस्सों में, total outstanding dues of micro and small enterprises, micro and small enterprises, और दूसरा outstanding dues of creditors other than micro and small. आपके जितने भी सप्लायर लोग हैं, जितने भी आपके क्रेडिटर लोग हैं, जितने भी आपके ट्रेड पेबल है, उनमें से आपको ये देखना है कि कौन-कौन माइक्रो एंटरप्राइज है, कोई कोई कौन-कौन स्मॉल एंटरप्राइज है, micro and small enterprise category में कौन-कौन सी कंपनी आ रही है। सर हमें कैसे मालूम पड़ेगा? अगर कोई भी कंपनी माइक्रो एंटरप्राइज है या स्मॉल एंटरप्राइज है तो उसने अपना registration micro and small enterprise act में करवा के रखा होगा, तो हमें समझ में आ जाएगा कि अच्छा हाँ ये वाला, ये वाला जो क्रेडिटर है ये छोटे से क्रेडिटर है, ये जो, मतलब हमें ये दिखाना जरूरी है कि आपके छोटे-छोटे क्रेडिटर्स कौन से हैं और आपके बड़े-बड़े क्रेडिटर्स कौन से हैं। तो इसीलिए माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्राइजेस वाले जो हैं, हमारा जो पैसा उनके पास पड़ा हुआ है वो अलग दिखाएंगे और बाकी उनको छोड़कर जो बचेगा वो अलग दिखाएंगे, ठीक है। अच्छा बच्चों ने बोला है कोई डाउट नहीं है, ठीक है, हाँ मतलब बीच में बोलते रहो यार, मतलब ये तो फिर एक तरीके से वही हो गया कि रिकॉर्डेड क्लासेस की तरह वन वे कम्युनिकेशन हो गया। मुझे बीच बीच में आप कम से कम बताते रहो, अपनी बातें करते रहो, समझ में तो आए कि हाँ अपन जिंदा है, ठीक है। सो करंट लायबिलिटी में पहला शॉर्ट टर्म बोरोइंग, ऊपर था लॉन्ग टर्म बोरोइंग, दूसरा है ट्रेड पेबल्स, ठीक है ना, ऊपर था डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी, यहां ट्रेड पेबल्स। ट्रेड पेबल्स को दो हिस्सों में क्लासिफाई करेंगे, trade payable amount due to micro and small enterprises और दूसरा due to creditors other than micro and small, ठीक है। जैसे मान लीजिए मेरे तीन क्रेडिटर्स हैं, A limited, B limited, C limited. अब जो सी लिमिटेड है वो माइक्रो एंड स्मॉल कैटेगरी में आता है और ए लिमिटेड और B limited micro small category में नहीं आता है, तो मुझे सी लिमिटेड का ट्रेड पेबल अलग दिखाना पड़ेगा, मतलब मुझे दिखाना पड़ेगा अच्छा मुझे उनको पेमेंट, सी को मुझे कितना पेमेंट करना है और ए और बी को मुझे पेमेंट कितना करना है वो मैं अलग से दिखाऊंगा। अदर करंट लायबिलिटीज और शॉर्ट टर्म प्रोविजंस। आइए चलो देखते हैं इन चारों के बारे में थोड़ा सा नीचे।
इन चारों के बारे में थोड़ा सा नीचे देखते हैं। अच्छा, आप में से कितने लोगों ने, कितने लोगों के पास नोट्स नहीं है? कोई ऐसा स्टूडेंट है क्या जिसके पास नोट्स नहीं है? कोई ऐसा स्टूडेंट है क्या जिसके पास नोट्स नहीं है, सॉफ्ट कॉपी में या फिर हार्ड कॉपी में? सॉफ्ट कॉपी या हार्ड कॉपी में नोट्स क्या कोई ऐसा है क्या जो नहीं है? कोई नहीं है, ठीक है। अगर किसी के पास नोट्स ना हो अभी भी सॉफ्ट कॉपी में भी, तो आप इस वीडियो के भी डिस्क्रिप्शन में, सागर, स्मिता, नोट्स नहीं है, अगर आपके पास नोट्स नहीं है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइए। कहां चले जाना है? डिस्क्रिप्शन में आप इस वीडियो के, अ, चले जाइए, उसमें आपको नोट्स का लिंक मिलेगा। आप उस लिंक पे जाएंगे, वहां से आप उस लिंक में जब आप जाओगे तो उसके अंदर, उसके अंदर अलग-अलग अलग-अलग फोल्डर बनाया मैंने। एक फोल्डर बनाया मैंने class work book. Class work book में के अंदर आप जाओगे तो पहला टॉपिक है SCHEDULE III का, जो आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, जो आप डाउनलोड कर सकते हो। अच्छा, अब चलते हैं बोरोइंग्स पर। अगर आप इसको पढ़ोगे ना, पहले वाले पॉइंट को, बोरोइंग्स को, आपको ये लगभग लगभग वैसा ही दिखेगा जैसा अपन ने लॉन्ग टर्म बोरोइंग का पढ़ा था। टर्म लोन फ्रॉम बैंक अलग से दिखा दीजिए, term loan from other parties अलग से बताइए, रिलेटेड पार्टीज अलग से बताइए, डिपॉजिट्स अलग से बताइए, अदर लोन्स अलग से बताइए। कुछ आइटम हटा दिए जो कि बाय डिफॉल्ट हमेशा लॉन्ग टर्म नेचर के होते हैं। ये आपको वैसा ही दिखेगा, ठीक है ना, ये आपको वैसा का वैसा ही दिखेगा जैसा आपके लॉन्ग टर्म में था। आगे भी देखोगे सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड अलग-अलग दिखा दीजिए। मैं आपको अभी बताऊंगा कैसे फॉर्मेट में होता है। अगर डायरेक्टर ने कोई गारंटी दिया है अलग से बता दीजिए। Period and amount of default, आपका डिफॉल्ट कुछ हुआ है as on balance sheet date in short term loan पे, शॉर्ट टर्म बोरोइंग पे, तो वो दिखा दीजिए। आपको ये जो बोरोइंग है, मतलब जो long term borrowings disclosure requirements है कि आपको क्या-क्या डिस्क्लोज करना है अलग से, वैसे ही शॉर्ट टर्म बोरोइंग की डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट है। तो लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म एक जैसा है, कोई रटने की जरूरत नहीं है। एक याद रखोगे दूसरा अपने आप याद आ जाएगा, ठीक है।
तो ये था बोरोइंग, ये था बोरोइंग्स। बोरोइंग्स के बाद होता है ट्रेड पेबल्स। तो आते हैं ट्रेड पेबल्स पे, ये लो ट्रेड पेबल्स। ट्रेड पेबल्स में आपको ट्रेड पेबल्स को दो हिस्सों में क्लासीफाई करके दिखाना है, due to those parties who are micro and small enterprises, ठीक है ना, माइक्रो एंड स्मॉल, हमें उन लोगों को पैसा देना है जो कि micro and small enterprise category में आते हैं, तो हम वो दिखा देंगे। और जो माइक्रो स्मॉल कैटेगरी में नहीं आते हमें उनका अलग से दिखाना है। अच्छा, हो सकता है कि इस कैटेगरी में माइक्रो एंड स्मॉल कैटेगरी में हमारे मतलब बहुत सारे हों, बारह पंद्रह क्रेडिटर्स हों, बारह से पंद्रह क्रेडिटर्स हों, तो इनकी लिस्ट बन जाएगी, A limited, B limited, C limited. और हो सकता है इसमें भी हमारे बीस पच्चीस क्रेडिटर्स हों, ठीक है ना, तो इनकी भी लिस्ट अलग से बन जाएगी। आई बात समझ में? सो कहने का मतलब जितनी पार्टीज आपकी माइक्रो एंड स्मॉल में आ रही हैं उनकी लिस्ट अलग से दिखाओ, जितनी पार्टीज आपकी माइक्रो स्मॉल में नहीं आ रही उनकी लिस्ट अलग से दिखाओ। For MSME provide details regarding principal amount and interest amount due and paid. MSME मतलब ये ऊपर micro and small, micro enterprise, small enterprise, इनके रिगार्डिंग आप दिखाओगे कि भाई कितना अमाउंट आपको इनसे, अ, कि सॉरी कितना अमाउंट आपको इनको देना है और इस पे कुछ इंटरेस्ट तो पे नहीं करना है आपको अलग से, वो आप अलग से दिखाओगे, ठीक है। बोरोइंग्स वैसा का वैसा ही पूरा का पूरा शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स जो है वो लॉन्ग टर्म बोरोइंग की तरह। ट्रेड पेबल को दो हिस्सों में क्लासीफाई करना है, हमने देख लिया। आते हैं प्रोविजंस पे। प्रोविजंस भी देखोगे तो सेम वैसा का वैसा है, सेम वैसा का वैसा है। आप जाके ऊपर जाके मैच करो प्रोविजंस। ये देखो प्रोविजन ऊपर क्या था लॉन्ग टर्म प्रोविजन में, provision for employee benefits others. यहां पर भी देखो provision for employee benefits others. Sir provision for employee benefits में क्या आएगा यहां पर शॉर्ट टर्म में? बेटा आपके ये शॉर्ट टर्म है, तो मुझे कोई एग्जाम्पल देगा provision for employee benefit short term में क्या क्या आना चाहिए? मैं आप, आप लोगों से पूछ रहा हूं, मैं आप लोगों से पूछ रहा हूं, give me the example, give me the example. Employee benefit के प्रोविजन में शॉर्ट टर्म प्रोविजन में क्या क्या आएगा? मैंने कल लॉन्ग टर्म प्रोविजन का एग्जांपल दिया था, ग्रेचुटी। ग्रेचुटी पे करेंगे रिटायरमेंट के टाइम पे या फिर अदर रिटायरमेंट बेनिफिट देंगे, तो अभी से ही हम प्रोविजन क्रिएट करते जा रहे हैं। शॉर्ट टर्म प्रोविजन एम्प्लॉइज के रिगार्डिंग कौन कौन से हो सकते हैं? टेल मी, एम्प्लॉइज के रिगार्डिंग शॉर्ट टर्म प्रोविजंस कौन कौन से हो सकते हैं?
पहला आया ईपीएफ, हाँ very good, employee provident fund short term, very good. और Jeenu Goyal is saying provision for tax. बेटा मैंने provision for tax, provision for tax क्या एम्प्लॉइज का होता है क्या बेटा? मैं अदर्स की बात नहीं कर रहा हूं, मैं एम्प्लॉइज की बात कर रहा हूं। हाँ अदर्स में आप बोल सकते हो कि भाई इनकम टैक्स का आ जाएगा, जीएसटी अगर आपने पे नहीं किया है तो उसका प्रोविजन आ जाएगा। अदर्स में समझ में आता है, मैं प्रोविजन फॉर एम्प्लॉय बेनिफिट्स पूछ रहा हूं। सबने पीएफ बोला है, नलायक बच्चों पीएफ के अलावा आपको नहीं आता दूसरा क्या होता है? एक नंबर के गधे हो, एक नंबर के, मतलब ऐसे डांट भी पड़ने वाली है, एक नंबर के गधे हो। मतलब बचपन से आई थिंक इलेवेंथ क्लास से अगर कॉमर्स बैकग्राउंड है, और अगर कॉमर्स बैकग्राउंड नहीं भी तो कम से कम फाउंडेशन से आप एक सिंपल सा प्रोविजन बनाते आ रहे हो, सिंपल सा प्रोविजन, सिंपल सा प्रोविजन बनाते आ रहे हो, नलायक गधेड़ो। सर कौन सा सर, क्या ईपीएफ ही होता है बस short term provision? Nitesh Kumar gratuity, बेटा ग्रेचुइटी लॉन्ग टर्म होने के चांसेस ज्यादा होंगे, ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि आप गलत हो, बट ग्रेचुइटी बेसिकली पे कब की जाएगी? रिटायरमेंट के टाइम पे, और रिटायरमेंट में अभी इंप्लॉइज में समय है तो हमारा जनरली वो लॉन्ग टर्म होगा। नालायक लोगों, मेन तो भूल ही गए नाम, मेन नाम तो बिल्कुल भूल गए। किसने लिखा है वर्कमैन कॉम्पनसेशन? किसने लिखा है वर्कमैन कॉम्पनसेशन? ठीक है, ये भी समझ में आ रहा है, वर्कमैन कॉम्पनसेशन भी आप शॉर्ट टर्म प्रोविजन बना सकते हो। सर ये कब बनता है? आपने एक लाइबिलिटी मान के रखी है कि हमारी फैक्ट्री में जितने भी लोग काम कर रहे हैं, अगर कल को किसी का अचानक एक्सीडेंट हो गया, किसी को कुछ चोट लग गई या किसी की डेथ हो गई, तो हम उसके घर वालों को कॉम्पनसेशन देंगे। तो कंपनी हमेशा एक एस्टिमेट करके प्रोविजन बना के चलती है दो तीन लाख रुपए का। ऐश्वर्या ने सही जवाब दिया, दैट इज सैलरी। नलायकों, सैलरी आउटस्टैंडिंग करके, सैलरी आउटस्टैंडिंग करके एक एंट्री बता, एंट्री होती थी। अच्छा एक बात बताना, सैलरी आउटस्टैंडिंग की क्या एंट्री होती है? सैलरी आउटस्टैंडिंग की क्या एंट्री होती है बेटा, कोई बता पाएगा? ऐश्वर्या वेरी गुड, वैसे मैं ऐश्वर्या को बोलना चाहता हूं, गुड बेटा, दिमाग चला। सैलरी आउटस्टैंडिंग भी तो एक प्रोविजन है बेटा, तो मुझे बताओ सैलरी आउटस्टैंडिंग की एंट्री क्या होती है? मुझे बताओ सैलरी आउटस्टैंडिंग की एंट्री क्या होती है?
सैलरी आउटस्टैंडिंग की एंट्री क्या होती है? Pritesh Shah, salary account debit to salary outstanding. Ashlesha, salary to salary outstanding, salary account debit to salary outstanding. Nidhi Agarwal, very good. ठीक है, चलो बच्चों को समझ में तो आया। तो आप जब सैलरी अकाउंट डेबिट कर रहे हो तो सैलरी अकाउंट डेबिट आपका एक्सपेंस हो गया, कहां जाएगा? पी एंड एल में। टू क्या कर रहे हो? टू सैलरी आउटस्टैंडिंग। तो जो टू आप सैलरी आउटस्टैंडिंग कर रहे हो ये क्या है? ये आपकी लाइबिलिटी है ना, बेसिकली आपके लाइबिलिटी के हेड में जाएगा। पर ये कौन सी लाइबिलिटी है? ये प्रोविजन की तरह है। आपने एक तरीके से प्रोविजन बना लिया कि मुझे आगे चल के सैलरी पे करनी पड़ेगी इसी महीने की, ठीक है। तो जब आप टू सैलरी आउटस्टैंडिंग करते हो या टू आउटस्टैंडिंग सैलरी करते हो तो ये आपका एक हो गया शॉर्ट टर्म प्रोविजन, ठीक है। अदर्स में आप लिख सकते हो इनकम टैक्स का प्रोविजन हो गया, जीएसटी का प्रोविजन हो गया, ऐसे आप अदर्स में आप दिखा सकते हो, टैक्सेशन रिलेटेड प्रोविजन हो गए आप दिखा सकते हो। Other than taxation related provisions भी हो सकते हैं, provision for any expense, provision for any expense to be incurred, to be incurred. तो अदर्स में ये मैंने तीन चार आपको, दो तीन मैंने आपको बता दिए, इनकम टैक्स का प्रोविजन बना लिया, जीएसटी का प्रोविजन बना दिया, ठीक है ना। एक्सपेंस आप कुछ मतलब आपने आपको कुछ एक्सपेंसेस करने हैं, मतलब आपने एक्सपेंसेस बेसिकली आपने कुछ काम कर लिया है, खर्चा कर लिया, पर अभी आपने उसको पे नहीं किया है, प्रोविजन फॉर एक्सपेंसेस या एक्सपेंसेस का प्रोविजन आपको करना है, वो आपने बता दिया, ठीक है। So basically this is the short term provision. Trade payables हो गया, शॉर्ट टर्म प्रोविजंस हो गया। Now other current liabilities, other current liabilities में ना कुछ कुछ पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ कुछ पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे पहला, current maturity of long term debt, इसका मतलब बता सकते हो क्या होता है? इसका मतलब बता सकते हो? मैं तब तक इंपॉर्टेंट वाले मार्क कर लेता हूं। ये कुछ इंपॉर्टेंट हैं जो आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं।
इसमें फर्स्ट है current maturity of long term debt. Current maturity of long term debt. Long term debt मतलब हो गया आपका नॉन करंट लायबिलिटी, तो वो तो ये हो गया बॉन्ड्स और debentures, basically long term debts. Bank loan long term debts, loan from parties long term debts, ये सब आपके लॉन्ग टर्म डेट्स हो गए। तो यहां पर क्यों आ रहा है लॉन्ग टर्म डेट्स, वो भी करंट लायबिलिटी में क्यों आ रहा है long term debts? Long term debt का जो इंस्टॉलमेंट विद इन 12 मंथ्स पे करना है वो and remaining portion will be shown as long term liability. Dharti, very good बेटा। Aishwarya, if any long term debt is getting matured in current year, very good बेटा। लॉन्ग टर्म पोर्शन प्रतेश का लॉन्ग टर्म डेट का पोर्शन जो रीपे करना है तो उसे OCL अदर करंट लायबिलिटी में दिखा दिखाते हैं, बाकी का non current liabilities. Debt which is paid in current year. Maximum बच्चे सही जवाब दे रहे हैं, लॉन्ग टर्म लायबिलिटी की पेमेंट विद इन 12 मंथ्स करनी है। वेरी गुड बच्चों, मतलब मैंने एक बैंक से लोन लिया 10 साल के लिए, मुझे हर साल रीपे करना है ईएमआई के रूप में, हर साल मुझे रीपे करना है थोड़ा थोड़ा पैसा। तो जो इंस्टॉलमेंट मुझे विद इन 1 ईयर पे करना है, जो इंस्टॉलमेंट मुझे विद इन 1 ईयर पे करना है, उसको मैं बोलूंगा current maturity of long term debt. ना सिर्फ ये बैंक लोन में हो सकता है, ये long term debentures, long term bonds जो हमने इशू किए हैं, इन सब में हो सकता है। मतलब जितने भी लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज होती है हमारी, लॉन्ग टर्म बोरिंग्स होती है, उनका वो पोर्शन जो पोर्शन विद इन 12 मंथ्स में हमें रीपे करना पड़ेगा, विद इन 12 मंथ्स में हमें रीपे करना पड़ेगा। सर विद इन 12 मंथ्स कहां से? From the balance sheet date. Within 12 months from balance sheet date. मतलब मैं बैलेंस शीट डेट पे खड़ा हूं और मैं बोल रहा हूं कि विद इन 12 मंथ्स मुझे इसका कुछ अमाउंट लोन का रीपे करना पड़ेगा, उस अमाउंट को मैं बोलूंगा लॉन्ग टर्म डेट का करंट मैच्योरिटी। ठीक है, किसी ने बोला कि करंट ईयर में जो पे करना है, बेटा करंट ईयर में नहीं, आप यूं बोल सकते हो कि आज मैं अपनी बैलेंस शीट बना रहा हूं और विद इन 12 मंथ्स अगले साल भी विद इन 12 मंथ्स मैं पे कर दूंगा, तो इट इज करंट मैच्योरिटी। दूसरा है current maturity of finance lease obligation. आपको याद होगा ऊपर फाइनेंस लीज ऑब्लिगेशन करके था, कहां गया ये long term maturity of finance finance lease obligation. तो फाइनेंस लीज ऑब्लिगेशन मैंने आपको बोला था कि उसको लॉन्ग टर्म की तरह ट्रीट करते हैं, पर इसका भी तो कुछ लीज रेंट आप विद इन 1 ईयर पे करने वाले हो, तो वो आपका यहां पर आ जाएगा। Third, interest accrued but not due. Interest accrued but not due, accrued but not due मतलब अक्रू, हर महीने का इंटरेस्ट अक्रू होता जाएगा। पे कब करना है? अगले महीने की 5 तारीख को। अप्रैल महीने का इंटरेस्ट अक्रू कब हो गया? थर्टीएथ अप्रैल को। थर्टीएथ अप्रैल को अक्रू हो गया। मुझे पे कब करना है? मुझे पे करना है फिफ्थ ऑफ मई तक। तो इंटरेस्ट अक्रू हो गया क्या 1 मई को? हाँ हो गया, पर क्या ड्यू हुआ है क्या? नहीं, अभी ड्यू नहीं हुआ है, ड्यू होगा फिफ्थ ऑफ मई को। So interest accrued but not due. और दूसरा इंटरेस्ट अक्रूड एंड ड्यू, मतलब टोटल जितना भी इंटरेस्ट है वो सब करंट में आता है, वो सब करंट में आता है, अदर करंट लायबिलिटी। जितना भी इंटरेस्ट पेबल है, जितना भी इंटरेस्ट पेबल है वो पूरा का पूरा आपका अदर करंट लायबिलिटी में आता है। बस आपको अलग-अलग दिखाना है कि कितना अक्रूड बट नॉट ड्यू है और कितना अक्रूड बट ड्यू है। इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, अगर आपको कोई इनकम एडवांस में मिल गई, आपको पैसा एडवांस में मिल गया, जैसे डेटर्स ने मुझे एडवांस में पेमेंट कर दिया, अभी उनको मैंने सेल नहीं दिखाया है, ठीक है, आपको इंटरेस्ट एडवांस में रिसीव हो गया, आपको कमीशन एडवांस में रिसीव हो गया, आपको रॉयल्टी इनकम एडवांस में रिसीव हो गया, जो कि अगले साल का है, वो अगले साल मतलब नेक्स्ट पीरियड का है, ठीक है। अनपेड डिविडेंड, जब भी कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करती है क्या एंट्री करती है? मैं पूछ रहा हूं डिविडेंड डिक्लेयर्ड, इसकी एंट्री क्या होती है? डिविडेंड डिक्लेयर की एंट्री क्या होती है? स्नेहल आप अपने जवाब को ठीक करो बेटा। Long term debt paid in current year नहीं बेटा, पेबल, पे कर दिया तो आपका वो लायबिलिटी कहाँ हुई? आपने लिखा है पेड इन करंट ईयर, आप बोल रहे हो current maturity of long term debt, मतलब लॉन्ग टर्म डेट का वो पार्ट जो आपने करंट ईयर में पे कर दिया। बेटा जब अगर पे कर दिया तो उसको बैलेंस शीट में क्यों दिखाओगे? इसका वो part which is to be paid, to be paid within 12 months, वो भी करंट ईयर में नहीं, ठीक है, ठीक है। डिविडेंड डिक्लेयर की एंट्री बोलो नालायक हो, डिविडेंड डिक्लेयर की एंट्री क्या होती है?
प्रथम ने एंट्री गलत बताई है, प्रथम ने एंट्री गलत बताई है। डिविडेंड डिक्लेयर की एंट्री होती है dividend account debit to dividend payable, और आपको पता है कि हमें डिविडेंड को पे करना पड़ता है विद इन थर्टी डेज। आप जानते हो ये जो डिविडेंड अकाउंट डेबिट किया ये क्यों किया? क्योंकि ये हमारा एक्सपेंस है, ये हमारा एक्सपेंस है, दिस इज पेबल अकाउंट। तो जो आपका ये वाला पार्ट है ना डिविडेंड पेबल, ये आपका जाएगा अदर करंट लाइबिलिटी में, और इसी को हम बोल रहे हैं अनपेड डिविडेंड। अभी तक हमने पे नहीं किया भाई, डिविडेंड हमें पे करना पड़ता है थर्टी डेज के अंदर अंदर, तो विद इन थर्टी डेज में पे करना पड़ता है ना। मतलब अभी मान लो मैंने आज ही डिक्लेयर कर दिया तो उसको पे पे अभी करूंगा कल परसों तक, तो मैं अपनी बैलेंस शीट में अगर दिखाना चाह रहा हूं अभी तक की बैलेंस शीट में, तो ये डिविडेंड पेबल मेरे अदर करंट लाइबिलिटी में दिखेगा। आपने ये भी सुना है कि थर्टी डेज में अगर डिविडेंड कोई क्लेम नहीं करता है तो फिर बेसिकली अनपेड डिविडेंड जो होता है वो सात साल समथिंग समथिंग वो कहीं इन्वेस्टर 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 प्रोटेक्शन वगैरह कुछ कुछ होता है, तो जब तक आपकी बैलेंस शीट में दिखता रहेगा वो अनपेड डिविडेंड होता है बेटा, ठीक है, क्लियर। फिर क्योंकि आपका ये एक्सपेंस होता है, इस एक्सपेंस को आप राइट ऑफ करते हो, आप इसको राइट ऑफ करते हो, कैसे? आप राइट ऑफ करते हो P and L account debit to dividend, आपने इसको राइट ऑफ कर दिया, ठीक है। तो ये एंट्री होती है डिविडेंड पेबल की, ये एंट्री होती है डिविडेंड पेबल की, ठीक है। हाँ, investor education and protection fund, ठीक है बेटा। तो ये होता है आपका unpaid dividend, this is your अनपेड डिविडेंड जब तक पे नहीं किया तो अनपेड डिविडेंड कहां जाता है? अब आज के बाद याद रखना अदर करंट लाइबिलिटी में जाता है अनपेड डिविडेंड। फिर क्या है, देखो रे देखो आ गई, आ गया इंपॉर्टेंट पॉइंट, देखो क्या लिखा है, application money received for allotment of securities to the extent refundable and interest accrued thereon, और उसके ऊपर अगर कोई इंटरेस्ट देना है तो टू द एक्सटेंट रिफंडेबल। अब दो दो टाइप के एप्लीकेशन मनी होते हैं, application money received pending for allotment, application money received refundable, तो रिफंडेबल आपका चला जाएगा अदर करंट लाइबिलिटी में। जो पेंडिंग फॉर अलॉटमेंट होगा वो तो ऊपर अपन ने ऑलरेडी दिखा दिया था शेयर होल्डर फंड के बाद। Unpaid matured deposits and interest accrued thereon. Deposits बेटा आपको याद होगा लॉन्ग टर्म में आपने डिपॉजिट्स दिखाए थे, ये रहे डिपॉजिट्स। अब यहां आप क्या दिखा रहे हो, यहां आप दिखा रहे हो unpaid matured deposit. Deposit public deposit आपने एक्सेप्ट किए थे, आपने पब्लिक डिपॉजिट का कंपनीज एक्ट में पढ़ा भी होगा, क्या था सेक्शन नंबर पब्लिक डिपॉजिट का, कोई सेक्शन नंबर था क्या? मेरे हिसाब से कोई फिफ्टीज में इसका सेक्शन नंबर है पब्लिक डिपॉजिट्स का, कोई बताएगा इसका सेक्शन नंबर क्या है? सेक्शन नंबर क्या है? मैं तो मोबाइल में सर्च कर रहा हूं, मुझे कोई बता देगा? अच्छा 73 से 76 है, मुझे लगा वो फिफ्टीज में है। मेरे को लॉ की ज्यादा पहचान नहीं है, मैं इसलिए बता रहा हूं। 73 ठीक है। सो डिपॉजिट्स जो आपके मैच्योर हो चुके हैं पर अभी तक आपने पे नहीं किया और उसके ऊपर इंटरेस्ट भी ड्यू हो चुका है। पब्लिक डिपॉजिट जो आपने एक्सेप्ट किए थे अब उसका समय आ चुका है आपको रीपे करने का, वो मैच्योर भी हो चुके हैं बट अभी तक आपने पे नहीं किया है। Unpaid mature debentures and interest thereon, debentures का भी रिडम्पशन डेट आ चुका है बट अभी तक आपने पे नहीं किया है वो, ठीक है, और अदर्स। आई होप आपको समझ में आ गया होगा।
सो, आप थोड़ा सा इस अदर करंट लायबिलिटी को ना याद जरूर करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टिक कर दो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है अदर करंट लायबिलिटी। बाकी जो चीजें हैं ना आपकी सेम ऊपर लॉन्ग टर्म की तरह ही है, बट ये जो है ना अदर करंट लायबिलिटी, ये, ये इंपॉर्टेंट है बेटा, इसके आइटम्स आपको पता होने चाहिए। चलो एक बार आप इसको याद कर लो जल्दी, मैं स्क्रीन को चेंज कर रहा हूं, आप चाहो तो देखना चाहो, एक बार याद कर लो, जल्दी याद कर लो, दो मिनट का टाइम दे रहा हूं।
अच्छा जी, समझ में आया यहाँ तक? Unpaid mature debentures, unpaid mature deposits और उनका इंटरेस्ट। इसी के साथ हमने करंट लाइबिलिटीज को भी कवर अप कर लिया, non current liabilities, current liabilities. हमारा इक्विटी एंड लाइबिलिटी पोर्शन अच्छे से हो गया बेटा, हमारा इक्विटी एंड लाइबिलिटी पोर्शन अच्छे से हो गया, ठीक है, हमारा इक्विटी एंड लाइबिलिटी पोर्शन अच्छे से हो गया। अच्छा, कोई ऐसा स्टैंडर्ड है जो लाइबिलिटी पे स्पेसिफिकली होता है? ऐसा कोई स्टैंडर्ड, ऑल्दो हो सकता है शायद आपने एडवांस Accounts, अब मतलब क्योंकि एडवांस Accounts आप पहली बार पढ़ रहे होगे तो हो सकता है आपको सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के नाम याद ना हो, बट फिर भी आई एम जस्ट चेकिंग, कोई ऐसा स्टैंडर्ड जो कि स्पेसिफिकली लाइबिलिटीज के लिए बनाया गया है, कोई ऐसा स्टैंडर्ड जो स्पेसिफिकली लाइबिलिटीज के लिए बनाया गया है और वो आपके सिलेबस में भी है, कौन सा है वो standard? AS 29 is correct answer. Pritesh, Pritesh ने जवाब दिया, प्रितेश शाह। प्रितेश शाह नाम से ऐसा लग रहा है कि आप गुजरात से हो, ऐसा, ऐसा लग रहा है, गुजराती प्रितेश शाह। प्रथम नहीं पता सर, जीनू गोयल ए सिक्सटीन, बेटा ए सिक्सटीन बोरोइंग कॉस्ट है, borrowing cost. So basically it, it is basically on interest amount, borrowing cost, it is not on borrowing, borrowing cost, borrow करने की जो कॉस्ट होती है मतलब expense. So AS 29 is specifically the answer, जिसका नाम है provisions, contingent liabilities and contingent assets.
ठीक है सर, इसके अलावा भी कोई लायबिलिटी बेस्ड स्टैंडर्ड होता है क्या? तो हाँ, ए एस 15, पर आपके सिलेबस में नहीं है। एम्प्लॉय बेनिफिट्स, अभी हमने प्रोविजन फॉर एम्प्लॉय बेनिफिट्स बनाए ना, सैलरी आउटस्टैंडिंग, ईपीएफ, लॉन्ग टर्म में ग्रेचुइटी, वो सब, ये भी आपका लायबिलिटी ही कंसीडर करके चलता है, पर वो एम्प्लॉय के रिलेटेड लायबिलिटी कंसीडर करके चलता है। ठीक है, आई बात समझ में? देखा मैंने सही बोला ना, नाम से समझ में आ गया आप तुम गुज्जू हो, प्यार से गुज्जू बोलते ना अपन गुजराती लोगों को। चलो ये पॉइंट्स हो गए। क्वेश्चन नंबर 3, आइए क्वेश्चन नंबर 3 अटेम्प्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 3 निकालिए, क्वेश्चन नंबर 3 निकालिए। Presented below is an extract of schedule of secured and unsecured loan of annual report of 1617 of Superstar Limited.
जिसमें उन्होंने दिखाया है loan funds, secured, unsecured. Unsecured में दिखा है शॉर्ट टर्म बैंक। इसमें उन्होंने नोट नंबर 3 डाला है 607114 और 36112। SCHEDULE नंबर 3 में उन्होंने जो सिक्योर्ड का अमाउंट बताया है उसमें बोला है term loan from bank, term loan from others, other मतलब अदर पार्टीज, ठीक है। अदर इंफॉर्मेशन क्या है? Current maturity of long term loan from bank. कुछ याद आया? ये क्या होगा? इसका मुझे जवाब चाहिए। Current maturity of long term loan from other parties, answer same होगा, वैसे दोनों का आंसर सेम होगा, मुझे इसका आंसर चाहिए। There was no interest accrued due as at the end of the year. End of the year में कोई इंटरेस्ट अक्रूड वगैरह ड्यू नहीं है। Prepare appropriate note notes to accounts complying with the requirement of Schedule 3 to the Companies Act 13 on the basis of available information. Rehan Suri, Rehan Suri, मैंने ना बेसिकली ये बताया हुआ है कि कोर्स को हम किस तरीके से चलाएंगे। आप मेरा इंट्रोडक्टरी लेक्चर देखना जो मैंने टेंथ को लाइव लिया था, टेंथ को मैंने लिया था लाइव, इंट्रोडक्टरी लेक्चर देख लेना, इसी चैनल पे आपको दिख जाएगा, उसमें आपको समझ में आ जाएगा। अभी पढ़ाई अभी क्या है बीच में मैं बता नहीं सकता हूँ, उसके बाद भी अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप मुझे व्हाट्सएप कर देना। हाँ, तो ये क्या होगा, ये बेसिकली आपका करंट लाइबिलिटी होगा और करंट लाइबिलिटी के अंदर अदर करंट लाइबिलिटी में जाएगा, ठीक है, क्लियर? अरे समझे कि नहीं, समझे कि नहीं? इन दोनों का टोटल कितना आ रहा है? 295002, 312112, यह आ रहा है 607114, ये वही आ रहा है 607114, ठीक है। इसमें क्या पोर्शन शामिल है? 30,000 और 15,376, ये आपका करंट लाइबिलिटी है। सो हम ये कर सकते हैं कि जो आपका सिक्योर्ड लोन है, हम पहले रफ में वर्किंग कर लेते हैं। वर्किंग जो आपका सिक्योर्ड लोन है 607114, उसमें बैंक और अदर जो है आपका 295002 और 312112। इसमें से हम माइनस करेंगे अदर करंट लायबिलिटी 30,000 और 15,376, तो 295002 माइनस 30,000, 265002 आप नोट कर रहे होंगे ना, ये आपका नॉन करंट लायबिलिटी है, वो भी लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स। और 312112 माइनस 15,376, 296 736, ये भी आपका वही है और ये भी आपका वही है, ठीक है, समझे कि नहीं। और इसके अलावा अनसिक्योर्ड शॉर्ट टर्म बैंक्स, तो ये तो आपका पूरा का पूरा करंट लायबिलिटी है, करंट लायबिलिटी है, ठीक है, शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स। तो हम इसको कैसे दिखाएंगे, बेसिकली बताएंगे हम इसका नोट नंबर 3, उसने SCHEDULE III लिखा है, हम नोट नंबर 3 लिखेंगे, 3 लिखा है ना, हम बताएंगे या ऐसा कुछ, रुक जाओ, बैलेंस शीट एक्सट्रैक्ट, इसमें हम बताएंगे non current liability, non current liability, non current liability में आएगा लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स हमने दिखा दिया यहां पर नोट नंबर थ्री, नोट नंबर थ्री हम बनाएंगे अलग से note number three long term borrowings, ठीक है। इसमें हम दिखाएंगे हमारा पूरा का पूरा सिक्योर्ड है फ्रॉम बैंक, फ्रॉम अदर पार्टीज। कितना सर? ये वाला पोर्शन 265 और 296, 265 002, 296 736, 265 002, 296 736, ये हो जाएगा 561 738। तो यहां आ जाएगा 561 738, ठीक है। और एक बनेगा note four, short term borrowings, short term borrowings. Short term borrowing में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, सीधा सीधा आ जाएगा अनसिक्योर्ड फ्रॉम बैंक, ये वाला 36112, अनसिक्योर्ड लिखा है, शॉर्ट टर्म लिखा है बैंक से 36112। तो यहां आप दिखाओगे करंट लाइबिलिटीज, करंट लाइबिलिटीज में दिखाओगे short term borrowings fourth number, और other current liabilities fifth number. तो 36112 ये फोर्थ नंबर आपका, और इसके अलावा नोट नंबर 5। पहले ये देख लो कितना पोर्शन आया, फिर ये देख लो अगर आपने कुछ छूट गया आपका नोट करना, फिर ये देख लो note number 5, other current liabilities. इसमें हम दिखाएंगे पहला current maturity of loan from bank, current maturity of other parties loan 15,376। कोई इंटरेस्ट वगैरह है ही नहीं, वो साफ साफ बोल रहा है, तो 45,376। ठीक है, इस तरीके से दिखेगा। सर क्या इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं? यस, ये एग्जामिनेशन क्वेश्चन ही है और ऐसे टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब होता क्या है, जो मेरा पास्ट एक्सपीरियंस रहा है बच्चों के साथ, बच्चे क्या करते हैं, ऐसी चीज़ों को बहुत ही कम देख के जाते हैं या उनको SCHEDULE III का फॉर्मेट रहता नहीं है ध्यान। सो, आमतौर पर जब इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो बच्चा जब पेपर के बाहर, पेपर एग्जाम पेपर के बाहर निकलता है तो वो गालियां देना शुरू कर देता है आईसीआई को, या फिर वो थोड़ा सा डिसअपॉइंट सा हो जाता है, बोलता है अरे यार पेपर सही नहीं आया यार, पेपर टफ आया यार, पेपर थोड़ा सा अलग टाइप का पूछ लिया यार। कुछ लोग थोड़ा सा इंटरेस्टिंग जवाब देते हैं कि सर पेपर अच्छा था, मतलब पेपर ये नहीं बोलेंगे सर टफ था, पर सर थोड़ा सा ट्रिकी हो गया सर, ऐसी चीजें आ गई जो हम देख के नहीं गए। क्यों नहीं देख के गए बॉस? तो गलती आपकी है, क्यों नहीं देख के गए, है ना।
इस बार आई थिंक ऐसा मैंने सुनाई दिया, ऐसा मुझे लगा, ऐसा सुनाई दिया, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, शायद ग्रुप 1 में कॉस्टिंग में शायद इस बार ऐसा हुआ था। लास्ट जो भी हमने अभी जो भी अभी एग्जाम हुए हैं, आई थिंक मुझे कॉस्टिंग का सुनाई दिया। मुझे तो दर्शन सर ने बताया, दर्शन चंडालिया सर ने बताया कि सर कॉस्टिंग के पेपर में कुछ ऐसे क्वेश्चंस आ गए जो बच्चे आमतौर पर छोड़ के जाते हैं, कुछ थ्योरी ज़्यादा आ गई तो बच्चों को टफ लगा। चलो ये है आपका वर्किंग नोट। तुम लोग कुछ कमेंट करना चाहोगे कॉस्टिंग के पेपर पे? कुछ, कुछ कमेंट करना चाहोगे? प्रितेश शाह, भगवान भरोसे पेपर। डीटी भी ट्रिकी था। अच्छा चलो, दिस वाज क्वेश्चन नंबर 3। ठीक है बेटा, ऐसे टाइप ऑफ क्वेश्चंस के लिए आपको SCHEDULE III की नॉलेज होना जरूरी है proper. You got to know कि हाँ यार कितना जरूरी है SCHEDULE III पता होना। एक और क्वेश्चन आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 4।
एक और क्वेश्चन पे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 करने के बाद मैं आपको रिलायंस का एनुअल रिपोर्ट दिखाऊंगा जिसमें उसका बैलेंस शीट, पी एंड एल और उसके फॉर्मेट, उसके डिस्क्लोजर्स। मैंने आपको बोला था शायद कि मैं आपको एक original balance sheet, P and L, financial statements दिखाऊंगा, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 4, Aastha limited has F C C Bs. Sir ये एफ सी सी बी क्या होता है? एफ सी सी बी ये होता है foreign currency convertible bond, foreign currency convertible bond. Sir ये होते क्या है? अगर मेरी कंपनी, अगर एक कंपनी, इंडियन कंपनी इंडिया में ही बॉन्ड इशू करती है तो उसको क्या कहते हैं? बॉन्ड्स। उसको क्या कहते हैं? बॉन्ड्स। अरे मैं आपको बोलूं चाइनीज फूड को चाइना में क्या कहते हैं? चाइनीज फूड को चाइना में क्या कहते हैं? अब चाइना में तो उसको चाइनीज फूड नहीं बोलेंगे ना, चाइनी, चाइना में तो उसको फूड बोलेंगे ऑब्वियसली। अरे सर क्या कर रहे हो सर, ठीक है। सो वैसे ही अगर एक इंडियन कंपनी इंडिया में बॉन्ड इशू करेगी तो उसको क्या बोलेंगे? बॉन्ड। उसका कोई अलग से नाम थोड़ी होगा। पर अगर एक इंडियन कंपनी बाहर की कंट्री में बॉन्ड इशू करेगी, बॉन्ड इशू कर रही है मतलब पैसा मिल रहा है उसको, तो अगर इंडिया में पैसा, इंडिया में बॉन्ड इशू कर रही है तो उसको इंडियन करेंसी में पैसा मिल रहा है। पर अगर एक कंपनी फॉरेन कंट्री में बॉन्ड इशू करेगी, ठीक है ना, अगर एक इंडियन कंपनी फॉरेन कंट्री में बॉन्ड इशू करेगी, फॉरेन कंट्री में बॉन्ड इशू करेगी तो उसको पैसा भी जो होगा वो फॉरेन कंट्री से मिलेगा ना, तो उसको क्या बोलेंगे? फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड। अब ये कन्वर्टेबल का मतलब क्या है? ये बॉन्ड जब हम रिडीम करेंगे तो या तो इक्विटी शेयर में कन्वर्ट कर देंगे या तो हम आपको कैश दे देंगे। कन्वर्टेबल बॉन्ड, कन्वर्टेबल से कोई दिक्कत नहीं, फॉरेन, फॉरेन करेंसी समझना है आपको, ठीक है ना। <laughs> अच्छा समझ, ये जो थोड़ी देर पहले जो जोक बोला मैंने, ये भी थोड़ा सा एक्सपर्ट टाइप का जोक था, पता नहीं चार लोगों को तो लगा होगा कि चलो उनको कल समझ में आएगा, अच्छा हाँ ये तो सही बात है यार। अभी, अभी लेक्चर के बाद अभी नूडल्स खा लेना, उसके बाद शायद थोड़ा सा दिमाग चलेगा कि हाँ चाइना में चाइनीज फूड को चाइनीज फूड थोड़ी बोलेंगे, चाइना में तो चाइनीज फूड को फूड बोलेंगे ना, नालायक। <laughs> अच्छा, तो फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड मतलब क्या? एक इंडियन कंपनी ने फॉरेन कंट्री में बॉन्ड इशू किए, फॉरेन कंट्री में बॉन्ड इशू किए तो जो उसको पैसा आ रहा है वो फॉरेन करेंसी में आ रहा है, और उसने बोला है कि आगे चल के हम आपको इस बॉन्ड को रिडीम करते वक्त इक्विटी शेयर में कन्वर्ट कर सकते हैं, कन्वर्टेबल। अब कन्वर्टेबल का मतलब ये होता है कि हम आपको ऑप्शन दे रहे हैं कि आपको कैश चाहिए तो कैश ले लो, आपको शेयर्स चाहिए तो शेयर ले लेना जब रिडीम करेंगे तो, ठीक है। आई बात समझ में कि नहीं? क्लियर? तो वापस आते हैं। आस्था लिमिटेड हैज एफसीसीबीज। एक तो साला दिमाग खराब तब होगा ये जब क्वेश्चन पेपर में आता है इस टाइप का और एफसीसीबी का मतलब ही नहीं पता होता है, तो ये पढ़ के, शब्द पढ़ के पेपर टफ है, पेपर टफ है, पेपर टफ है, शक्ल देखते हैं एक दूसरे की, क्यों ये क्वेश्चन नंबर 4 आ रहा है तेरे को, नहीं आ रहा ना, चल ठीक है, तेरे को भी नहीं आ रहा है, मेरे को भी नहीं आ रहा है, चलो। अच्छा, दूसरे का पेपर खराब जाए ना, अपना तो खराब जाए ही जाए, जब दूसरे का खराब जाए ना तो थोड़ी सी शांति मिलती है। मेरे साथ तो होता था, तुम्हारे साथ होता था कि नहीं होता था बताओ? अपना पेपर चला गया बहुत टफ, बहुत ही खराब, एग्जाम सेंटर के अपन बाहर निकलते सबसे पहली फीलिंग क्या आती है, सबसे पहली एक्सपेक्टेशन क्या रखते हैं? मतलब मन ही मन में ये लगता है कोई बता दे कि हाँ पेपर टफ आया था, उसका भी खराब गया, तो थोड़ा सा हल्का सा शांति मिल जाती है 10-15%। होता है कि नहीं होता है? <laughs> एग्जाम में लिखा आ जाए एफसीसीबी, पता ही नहीं किसी को एफसीसीबी होता क्या है, बाप रे ये क्या है भाई। <laughs> क्योंकि टीचर भी कभी स्टूडेंट था, होता ना, क्योंकि सास भी कभी बहू थी, तो मैं भी कभी स्टूडेंट था भाई, मेरे को भी पता है कि क्या फीलिंग आती है। हाँ यार, तो Aastha limited has FCCBs worth rupees 100 crore which, sir ये अब रुपीस क्यों बोल दिया आपने, तो बोला फॉरेन करेंसी। अरे बेटा फॉरेन करेंसी में होगा तो हमने उसको कन्वर्ट तो किया होगा ना इंडिया में रिकॉर्ड करने के लिए, नालायक। भले हम, अच्छा कंपनी कौन सी है, इंडियन कंपनी, तो इंडियन कंपनी क्या जर्नल एंट्री क्या फॉरेन करेंसी में करेगी क्या? उसको तो वो इंडियन करेंसी में रिकॉर्ड करेगी ना। हाँ हाँ सर हाँ, ये कोई जोक नहीं था, <laughs> ये, ये टेक्निकल पॉइंट है। Which are due to mature on 31 December 2016। अच्छा, कुल मिला के क्या है, ये बॉन्ड्स हैं, ये बॉन्ड्स मैच्योर होने वाले हैं 31 दिसंबर 2016 को। While preparing the financial statement for the year, financial statement for the year ended 31 March 16, ध्यान से देखो डेट्स। अब आपके पास दो डेट्स हैं, 31 मार्च 16 को आप बैलेंस शीट बना रहे हो और आप अपनी बैलेंस शीट में ये 100 करोड़ के बॉन्ड दिखा रहे हो, ठीक है, और ये बॉन्ड मार्च के बाद दिसंबर में, मतलब आप मार्च में बैलेंस शीट बना रहे हो, दिसंबर में, मतलब विद इन 9 मंथ्स ये मैच्योर होने वाले हैं।
मैच्योर होने वाले हैं, ठीक है ना। It is expected that FCCB holders, मतलब जिनको हमने बॉन्ड इशू किए हैं वो हो गए bond holders, will not exercise the option of converting the same to equity share. हमें कंपनी को ऐसा लगता है कि जब हम इन बॉन्ड को मैच्योर करेंगे ना तो वो हमसे इक्विटी शेयर नहीं लेंगे, हमसे वो कैश लेंगे, मतलब हमें इसको कैश में रिडीम करना पड़ेगा। How should the company classify the FCCB on thirty first March sixteen? Thirty first March sixteen की बैलेंस शीट में एफसीसीबी हमें कहां क्लासिफाई करना चाहिए? नॉन करंट में कि करंट में? आंसर मत देखना, नॉन करंट में कि करंट में, और नॉन करंट में तो कहां पर, और अगर करंट में तो कहां पर, ये आपसे पूछा जा रहा है। आगे का क्वेश्चन भी मत पढ़ना और आंसर भी मत पढ़ना, मैं बोल रहा हूं आंसर अभी मत पढ़ना, आप सिर्फ अपने अभी जितना आपने अभी SCHEDULE III पढ़ा है उसके बेसिस पर जवाब देना चाहें तो क्या जवाब होना चाहिए, क्या जवाब होना चाहिए? इसको करंट लायबिलिटी में डालेंगे कि नॉन करंट में, और अगर करंट में डाल रहे हैं तो कहां, नॉन करंट में डाल रहे हैं तो कहां। ठीक है, ये करंट लायबिलिटी होगा, ये तो बिल्कुल सही बोला बच्चों ने, क्योंकि सर ये due to be settled within 12 months है, मतलब 9 महीने में ये सेटल होने वाला है। सो ये हो गया आपका करंट लायबिलिटी। अब करंट में भी ये कहां जाएगा? अच्छा, बॉन्ड क्या होता था? बॉन्ड आपकी एक बोरोइंग है, तो बॉन्ड आपकी बोरोइंग है, पर ये विद इन 12 मंथ सेटल होने वाला है, तो ये हो गया current maturity of long term debt. क्या हो गया ये? Current maturity of long term debt. So basically ये कहां पर जाएगा? अदर करंट लायबिलिटीज में। तो ये करंट लायबिलिटी में जाएगा because it is due to be settled within 12 months. मैं कह रहा हूं आंसर मत पढ़ना, आंसर पढ़ना शुरू करोगे तो आप बोलोगे सर ये क्या लिखा हुआ है इतना सारा, इन्होंने करंट लायबिलिटी की डेफिनेशन लिख दी है जो कि मैंने अभी तक आपको नहीं करवाई है। आई बात समझ में? सो करंट लायबिलिटी के अंदर दो इंपॉर्टेंट हेड होने चाहिए होते हैं, एक होता है शॉर्ट टर्म बोरोइंग, एक होता है, एक होता है अदर करंट लायबिलिटी। ये कहां जाएगा? अदर करंट लायबिलिटी में। सर क्यों? क्योंकि ये करंट मैच्योरिटी है, मतलब विद इन 12 मंथ हमें पे करना है। ठीक है, आगे ये बोल रहा है Will your answer be different if the company expects that FCCB holder will convert their holding into equity share of Aastha Limited? क्या आंसर आपका डिफरेंट होगा क्या आपका आंसर डिफरेंट होगा? जब आपको ऐसा लगता है, एक्सपेक्टेशन है कि वो जो होल्डर्स है ना वो आपसे कैश नहीं लेंगे, वो आपसे इक्विटी शेयर लेंगे, आपको ऐसा लगता है कि वो आपसे इक्विटी शेयर ले सकते हैं, तो क्या आपका आंसर बदल जाएगा कि आपका आंसर वही रहेगा? बताओ। कंपनी को लगता है कि कैश देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कंपनी को लगता है कि कैश देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इक्विटी शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा, क्या आंसर वही रहेगा या फिर आंसर बदलेगा? यस सर बदलेगा, प्रतेश ने बोला। हर्ष गर्ग ने बोला सेम रहेगा। Ashlesha same, Smita same, yes the answer would be same. Company का एक्सपेक्टेशन से क्या तुम अचार डालोगे क्या? कंपनी के एक्सपेक्टेशन से क्या मतलब है? कंपनी ने तो ऑप्शन दे दिया ना होल्डर को कि तुम्हें अगर कैश चाहिए तो कैश लेना, शेयर चाहिए तो शेयर ले लेना। कंपनी बोल रही है हमारा एक्सपेक्टेशन है, घंटा कंपनी अपने एक्सपेक्टेशन का क्या अचार डाले वो कोई मतलब नहीं। शेयर होल्डर क्या करने वाला है उसका एक्सपेक्टेशन हम कुछ नहीं बोल सकते। हम बोले चलो यार कल को मैंने बोल दिया कि हाँ मेरा एक्सपेक्टेशन है वो शेयर लेगा, मान लो कल को उसने बोल दिया नहीं मुझे कैश चाहिए, फिर सो बेसिकली जब तक ये क्लियर कट नहीं हो जाता कि उसको कैश नहीं चाहिए तब तक हम हमेशा लायबिलिटी मानते हुए चलेंगे। अब इसको मैं कैसे इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, आपको समझने की कोशिश करो। If even there is a single 1% chance कि कैश पे करना पड़ सकता है, तू हमेशा लायबिलिटी बनाएगा, तू उसको लायबिलिटी ही ट्रीट करेगा। अगर सिंगल 1% चांस भी है, सिंगल चांस भी है कि तू इसको कैश पे कर सकता है, तो तेरे को ये लायबिलिटी ही दिखाना पड़ेगा। हां, अगर यहां ये क्या होता, ये कंपलसरी कन्वर्टेबल होता, अभी तो मैंने आपको बोला ऑप्शन दिया है, अगर ये कंपलसरी कन्वर्टेबल होगा, कंपलसरी कन्वर्टेबल होता, कंपलसरी कन्वर्टेबल मतलब कैश तो देना ही नहीं है, ये पता है मुझे, कैश देना ही नहीं है। जब कैश देना ही नहीं है तो काय की लायबिलिटी, ना ये करंट लायबिलिटी में आता, ना ये नॉन करंट लायबिलिटी में आता, ये आपका इक्विटी शेयर होल्डर फंड में आता। शेयर होल्डर फंड जो पहला हेडिंग है ना आपके इक्विटी एंड लायबिलिटीज का पहला हेड शेयर होल्डर फंड, ये उसके अंदर रिजर्व्स एंड सरप्लस के अंदर दिखाई देता।
क्या बात कर रहे हो सर, वहां सर वहां कैसे? अभी फिलहाल ये शेयर इशू हुआ नहीं है तो शेयर कैपिटल दिखा नहीं सकते। Money received against share warrant ये है नहीं, तो क्या बचा? रिजर्व एंड सरप्लस के सबसे लास्ट में अदर्स कैटेगरी में, ठीक है। तो अगर ये कंपलसरी, हर्ष गर्ग, अगर ये कंपलसरी कन्वर्टेबल होता तो मैं इसको नॉन करंट भी नहीं बोलता, मैं इसको करंट भी नहीं बोलता, मैं इसको बोलता भैया ये तो कंपलसरी कन्वर्टेबल है, ये तेरा जाएगा रिजर्व्स एंड सरप्लस में। आया समझ में? हर्ष, तुमने डाउट पूछा था, शायद डिलीट कर दिया क्योंकि तुम्हें समझ में आ गया कि मैंने वो डाउट तुम्हारा ले लिया है, ठीक है। मैं ऊपर का डिस्क्रिप्शन नहीं पढ़वा रहा हूं, मैं फाइनल कंक्लूजन पे आ रहा हूं। In the present situation Aastha does not have unconditional right to defer the settlement of liability for at least 12 months. The position will be same even after the FCCB holders are expected to convert their holding into equity. Expectation cannot be called as unconditional right. Thus, in both the situation, Aastha would classify the FCCB as current liability और current liability में भी OCL, other current liability. Sir हमें ना इनका कंक्लूजन और एक्सप्लेनेशन समझ में नहीं आ रहा। वो इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि अभी तक मैंने आपको करंट लायबिलिटी की डेफिनेशन नहीं करवाई है, ठीक है। चलो ये क्लियर है क्यों नहीं बेटा? ये क्लियर है ना? दो क्वेश्चंस हमने अभी किए। Before going further, before going further मैं चाहूंगा कि मैं आपके साथ असेट का पार्ट जल्दी जल्दी डिस्कस कर लेता हूं। असेट का पार्ट मैं आपके साथ जल्दी जल्दी डिस्कस कर लेता हूं क्योंकि मुझे आपको रिलायंस की बैलेंस शीट, पी एंड एल वगैरह दिखाना है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स दिखाने, और मुझे एक और क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करना है, ठीक है ना। और हमारे पास समय थोड़ा सा कम है, तो before going further for Reliance balance sheet and P and L, हम पहले असेट पार्ट डिस्कस कर लेते हैं। असेट पार्ट में दो हेडिंग, जैसे लायबिलिटी, इक्विटी एंड लायबिलिटी में चार हेडिंग थी, share holder fund, money received, share application money, pending allotment, non current, current. Asset part में दो हेडिंग है, non current, current. Non current में जो फर्स्ट हेडिंग है वो है आपका property plant and equipment, property plant and equipment, ठीक है।
Property plant and equipment. इसके ऊपर जो टेंजिबल असेट है यहां लिख सकते हो आप ए एस टेन। अब ये मत बोलना नालायक कि ए एस टेन का पता नहीं तुम्हें, ए एस टेन का नाम ही है प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। जो इनटेंजिबल असेट है उसका आप लिखोगे A S twenty six. Capital work in progress you can write A S ten. Capital work in progress मतलब जैसे मान लीजिए आप एक, आपका बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन चल रहा है और बिल्डिंग अभी कंप्लीट नहीं हुई है, वर्क इन प्रोग्रेस है, पर है तो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन ना, तो ए एस टेन में ही आएगा। इंटेंजिबल असेट अंडर डेवलपमेंट, और सेम वैसे ही आप इंटेंजिबल असेट बना रहे हो, सॉफ्टवेयर बना रहे हो, अभी वो पूरी तरीके से डेवलप नहीं हुआ है, वर्क इन प्रोग्रेस है, तो अंडर डेवलपमेंट बोलेंगे ए एस ट्वेंटी सिक्स। याद रखिएगा चेंज बहुत पहले हो चुका है, बट मैं फिर से बता रहा हूं, यहां जो मैंने येलो मार्क किया है, जो मैंने येलो मार्क किया है, यहां पहले अमेंडमेंट से पहले फिक्स्ड असेट लिखा करते थे। जहां मैंने येलो मार्क किया है यहां पर पहले फिक्स्ड असेट लिखा करते थे, अब हम प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट लिखा करेंगे। ठीक है, पहले फिक्स्ड असेट लिखा करते थे जो मैंने येलो किया है। ठीक है, इसके बाद non current investments you can write A S thirteen. At A S thirteen याद है, दो टाइप के इन्वेस्टमेंट हुआ करते थे, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स और करंट इन्वेस्टमेंट्स। तो जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट थे वो आपके यहां जाएंगे। फिर डेफर्ड टैक्स असेट, ये हो गया आपका ए एस ट्वेंटी टू। सर ऊपर भी तो था, हाँ ऊपर भी था ए डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी। सर अलग अलग दिखाते हैं, डिपेंड करता है, अलग अलग भी दिखा सकते हैं, नेट करके भी दिखा सकते हैं, कुछ कंडीशंस फुलफिल करनी पड़ती हैं नेट करने के लिए। ए एस ट्वेंटी टू जब मैं पढ़ाऊंगा तब बताऊंगा। Long term loans and advances और other non current assets, long term loans and advances और अदर नॉन करंट असेट्स। सर चलो एक काम करते हैं, थोड़ा नीचे चल के इसका भी टेबल देख लेते हैं। ये long term loans and advances, ये लोन्स एंड एडवांसेस और अदर नॉन करंट असेट्स और इन्वेस्टमेंट्स। तो लोन्स एंड एडवांसेस में क्या क्या करेंगे, क्लासीफाई इनटू कैपिटल एडवांस। आपके जितने भी लोन्स एंड एडवांसेस हैं लॉन्ग टर्म नेचर के,
Capital advance, security deposit, अगर आपने कोई सिक्योरिटी डिपॉजिट पे किया है और आपको वापस मिलेगा 5 साल बाद, 10 साल बाद, 15 साल बाद। कैपिटल एडवांस, कोई कैपिटल एक्सपेंडिचर करना है आपको पर अभी आपने सिर्फ बिल्डर को एडवांस देके रखा है। लोन टू रिलेटेड पार्टीज, आपने डायरेक्टर्स को, डायरेक्टर की बीवी को, ठीक है ना, लोन लेके रख, लोन देके रखा है। और अदर, अगर कोई इसकी इस कैटेगरी में नहीं आता तो अदर्स। इसमें आप दिखाएंगे सिक्योर कितना है, मतलब जो डूबेगा नहीं। अनसिक्योर कितना है, है अनसिक्योर पर डूबेगा नहीं। और डाउटफुल है अनसिक्योर मतलब या फिर जो डाउटफुल है, जो डूब सकता है। Provision for bad and doubtful debt shall be separately disclose. अगर आप इसके ऊपर कोई प्रोविजन बना रहे हो, आपने किसी को एडवांस दिया, आपको पैसा लगता है कि पैसा डूब सकता है, तो आप प्रोविजन बना रहे हो, तो प्रोविजन को भी दिखाओगे अलग से, मतलब आप बेसिकली नोट्स में दिखाओगे कि प्रोविजन आपका क्या है। Loan due by directors officers of entity shall be separately disclose. Directors का है तो आप उसको सेपरेटली दिखाओगे। तो कुल मिला के आपका ये हो गया loans and advance. Loans and advance में आपकी चार कैटेगरी होती है, capital advance, capital advance, security deposits, loan to directors and others. ठीक है, loan to directors and others. Recorded lecture के साथ जो बुक मिलेगी वो as per new study material for May 21 होगी, जो आपको बुक दी जाएगी। मेरी बुक ऑलरेडी मैंने प्रिंट करवा के रखी थी, ठीक है। मेरी और मेरी, मेरी टीम अभी लगी हुई है, मैं और मेरी टीम लगे हुए हैं। May 21 में जो न्यू चेंजेस हुए हैं स्टडी मैट में, हम उनको फाइंड आउट कर रहे हैं, हम उनको फाइंड आउट कर रहे हैं। जैसे ही हमारे चेंजेस कंपाइल हो जाएंगे, हम उनका एक सेपरेट बहुत ही पतली एक बुक बन जाएगी, वो मैं पीडीएफ सॉफ्ट कॉपी में सबको प्रोवाइड कर दूंगा और हम उसका प्रिंट निकाल के सभी बच्चों को प्रोवाइड कर देंगे। मैं फिर से बोल दूं, मेरी जो बुक्स हैं इंस्टीट्यूट ने अभी 4 दिन पहले चेंजेस किए हैं, मेरी बुक्स ऑलरेडी प्रिंटेड है और इतनी कोई पुरानी प्रिंटेड नहीं है, एज पर मई मई 20 नवंबर 20 अटेम्प्ट के बेसिस पर थी। जो भी चेंजेस हैं, चेंजेस कोई बड़े सारे नहीं है, हाँ है थोड़े बहुत चेंजेस, बड़े सारे नहीं है। हम उनकी एक सेपरेट फाइल बनाएंगे, सेपरेट फाइल को हम बच्चों को प्रोवाइड कर देंगे सॉफ्ट कॉपी में भी, ठीक है। और उस सेपरेट फाइल के बेसिस पर हम लेक्चर भी लेंगे उसके और लेक्चर भी प्रोवाइड करेंगे, सो डोंट वरी।
नयन, मुझे लगता है मैंने आपको क्लियर कट एक आंसर दिया है, और सच बताऊं तो सेम आंसर आप अदर फैकल्टीज से भी एक्सपेक्ट कर सकते हो जिन जिन फैकल्टीज ने अपना बुक बना लिया है ऑलरेडी। फ्रेंकली स्पीकिंग मैंने अपने 400-500 बुक्स का प्रिंटिंग करवा लिया था कुछ दिन पहले। अब ऐसा तो है नहीं कि मैं उसको वेस्ट कर दूंगा, मैं उसको कूड़े में डाल दूंगा, और वो डालना भी नहीं चाहिए क्योंकि वो बहुत ही अच्छा कंपाइलेशन है, बहुत ही बड़ी सारी मेहनत से बनाया गया है। आपको दिख रहा होगा, यही आपको समझ रहा होगा। सो बेसिकली उस, उसके अलावा जो भी चेंज हुआ है वो बहुत ही पतली सी, एक पतली सी बुक भी नहीं बोलेंगे अपन उसको, मैगजीन भी नहीं, मतलब बहुत ही पतला सा क्या बोलेंगे अपन उसको, बहुत ही कम पेजेस का जो भी नोट्स बनेगा वो सेपरेटली प्रोवाइड किया जाएगा। स्मिता कौर, ऑनलाइन डाउनलोड ऑप्शन आपका एंड्रॉइड पे होगा, एंड्रॉइड पे होगा, डोंट वरी। तो ये हो गया लोन्स एंड लोन्स एंड एडवांसेस। अब आपके अदर नॉन करंट असेट्स में क्या आएंगे? Long term trade receivables, trade receivables आपको याद है अदर नॉन करंट लाइबिलिटी में आपके ट्रेड पेबल्स आ रहे थे। अरे याद करना पड़ेगा सर, बता दो बता दो। ये देखो अदर नॉन करंट लाइबिलिटी में आपके ट्रेड पेबल्स आ रहे थे, वैसे ही अदर नॉन करंट असेट्स में आपके ट्रेड रिसीवेबल्स आ गए और अदर्स। और जो ये ट्रेड रिसीवेबल्स आपके आ रहे हैं इसमें सिक्योर्ड कितने हैं, अनसिक्योर्ड कितने हैं, डाउटफुल कितने हैं, प्रोविजन कितना आपने बनाया, अगर बनाया तो डायरेक्टर से रिलेटेड कुछ है तो सेम वही, ये तो सेम पॉइंट हो गया। तो मुझे लगता है आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। सर लेक्चर देखना लैपटॉप पे सही है या फिर मोबाइल पे? ऑब्वियसली लैपटॉप पे, मतलब first priority should always be laptop. Mobile पे अच्छा नहीं लगता, मोबाइल पे एक फील नहीं आता कि हम पढ़ाई कर रहे हैं, एक फील आना चाहिए कि आप पढ़ रहे हो। मोबाइल का ऑप्शन उनके लिए सही है जिनकी मजबूरी है कि उनके पास लैपटॉप नहीं है, वो लैपटॉप नहीं खरीद सकते, क्योंकि आज के जमाने में मोबाइल तो हर किसी के पास होता है, एंड्रॉइड ये अज्यूम्ड फिगर है, पर अगर तेरे पास लैपटॉप भी है मोबाइल भी है तो always it is good option to choose laptop. ठीक है, तो ये लोन्स एंड एडवांस हो गया, ये अदर नॉन करंट असेट्स हो गया। आई होप आपको ये पॉइंट्स समझ में आ गए होंगे। ठीक है, तो लोन्स एंड एडवांस में फिर से बोल दूं, लोन्स एंड एडवांस में capital advances, security deposits, loan to directors और अदर्स, और अदर नॉन करंट असेट्स में trade payables, sorry trade receivables और अदर्स। और इनके रिगार्डिंग क्या क्या डिस्क्लोजर्स होंगे दोनों में? भाई अगर प्रोविजन क्रिएट किया है तो प्रोविजन के बारे में बता दो, डायरेक्टर्स को दिया है तो डायरेक्टर्स का अलग से सेपरेटली दिखाओ, सिक्योर्ड है कितना, अनसिक्योर्ड कितना है, डाउटफुल कितना है, वगैरह वगैरह।
अब आते हैं करंट असेट्स में। नॉन करंट में पहली हेडिंग थी प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट और दूसरी हेडिंग थी non current investments. Current assets में आपकी हेडिंग हो गई पहली करंट इन्वेस्टमेंट्स, करंट इन्वेस्टमेंट्स, ठीक है, करंट इन्वेस्टमेंट्स। सर आप ये लिख देंगे ए एस थर्टीन। फिर आपका इन्वेंट्रीज, सर आप ये लिख देंगे ए एस टू इन्वेंट्रीज। अच्छा याद रहे इन्वेंट्रीज में रॉ मटेरियल अलग से दिखेगा, डब्ल्यू आई पी अलग से दिखेगा, फिनिश गुड्स अलग से दिखेगा, याद रखिएगा। नीचे हालांकि दिया हुआ है पर मैं पहले से ही बता दे रहा हूं। फिर थर्ड हेडिंग है आपकी ट्रेड रिसीवेबल्स। आप ट्रेड रिसीवेबल्स को देखो सेम टू सेम वही माइक्रो एंड स्मॉल और other than micro and small, same जैसा ट्रेड पेबल्स में था। फिर cash and cash equivalents, short term loans and advance. ये short term loans and advance जो ऊपर आपका long term loans and advance था उसी का हो गया ये short term loans and advance. अच्छा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स में cash in hand, bank balance और, और क्या, और क्या short term highly liquid investments, याद है ना वो ए एस थ्री में कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की definition. Last but not least other current assets. आइए थोड़ा नीचे देख लेते हैं, ये रहा। इसमें बेसिकली इन्वेंट्री तो आप देख लोगे, इन्वेस्टमेंट देख लोगे, ट्रेड रिसीवेबल देख लोगे, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स और loans. Cash and cash equivalent में balance with bank, cheques, drafts in hand. अभी तक आपके पास, आपके पास चेक मिल गया, आपको पार्टी ने चेक दे दिया, अभी तक आपने उसको डाला नहीं है बैंक में। Cash in hand, bank deposits with more than 12 months maturity shall be disclose separately. Bank deposit with more than 12 month maturity. देखो अब आप बोलोगे सर ये मोर देन 12 मंथ मैच्योरिटी को आप कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में क्यों डाल रहे हो? मैच्योरिटी 12 महीने से ऊपर की है, पर मेरे को ऑप्शन है कि मैं आज भी इसको बीच में ही सरेंडर कर सकता हूं। मतलब मैंने ये, जैसे फॉर एग्जांपल मेरे को, मेरे को इनकम हुआ, मेरे को लगा यार पैसा फालतू पड़ा हुआ है, मतलब फालतू मतलब बैंक में पड़ा हुआ है, कोई इंटरेस्ट तो मिल नहीं रहा है, एफडी कर देता हूं इसकी, कितने साल की, 2 साल की एफडी कर देता हूं, बीच में जरूरत पड़ी तुड़वा दूंगा, बीच में एफडी को सरेंडर करवा दूंगा, मतलब मेरी मर्जी है मैं एफडी को सरेंडर करवा दूंगा। तो आप चाहो तो उस एफडी को कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का पार्ट बना सकते हो, क्योंकि आपके ऊपर है, आप उसको कभी भी तोड़वा सकते हो। अब उसमें अगर वो 12 महीने से ज्यादा की वैल्यू डेट की दिख रही है तो आप उसको सेपरेटली बता देना कि भाई मैंने इस एफडी को कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में दिखाया है, पर इसका जो टोटल मैच्योरिटी है वो 12 महीने से ऊपर का है।
लोन्स में देखो, लोन टू रिलेटेड पार्टीज और अदर्स, उधर क्या था लॉन्ग टर्म में कैपिटल एडवांसेस, यहां नहीं आया। सिक्योरिटी डिपॉजिट यहां नहीं आया। यहां क्या सिक्योरिटी डिपॉजिट हो नहीं सकता क्या? हो सकता है, हो सकता है आपने छह महीने के लिए सिक्योरिटी डिपॉजिट दिया हो तो आपका अदर्स में आ जाएगा, ठीक है। और लोन टू रिलेटेड पार्टीज तो आ गया, बाकी वही है सब कुछ, secured, unsecured, good, doubtful, provision बनाया है तो अलग से दिखाओ, डायरेक्टर्स को दिया तो अलग से दिखाओ, वगैरह वगैरह। तो ये आपका कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स और लोन्स। विद इन थ्री मंथ्स में लिक्विड होने वाले item that is cash and cash equivalent. Well yes, so I hope आपको ये पॉइंट आ गया होगा समझ में, ठीक है, यहां तक क्लियर है। एक काम करते हैं, अगर कोई डाउट हो तो पूछ लो, तब तक मैं एक क्वेश्चन निकाल लूं। मुझे एक क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करना है, घर से आप उसको अच्छे से करके आएंगे। ये वाला क्वेश्चन नंबर फाइव, मैं जिस जिस क्वेश्चन में लिख दूं एग्जाम, इसका मतलब वो क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आएगा, ऐसा जरूरी नहीं है। <laughs> एग्जाम में नहीं आएगा मतलब ऐसा जरूरी नहीं कि एग्जाम में आ जाएगा। मैं जिस जिस क्वेश्चन में लिखूं एग्जाम, मतलब वो क्वेश्चन आपको एग्जाम टाइम में रिवाइज करके जाना है, ठीक है। याद करो एग्जाम वाले डेज, जब आपके एग्जाम होते हैं, आने वाले दस दिन बचे हैं, पांच दिन बचे हैं, दो दिन बचे हैं, तो आप फैकल्टीज को मैसेज करना शुरू करते हो। मेरे को तो बहुत सारे मैसेज आते हैं, सर वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दो ना sir, please sir, sir important question बता दो सर। तो उस टाइम पर आप ऐसी सिचुएशन में ना आए, इसीलिए मैं आपको अभी ही टिक करवा दे रहा हूं कि आपको कौन-कौन से क्वेश्चंस करके जाने चाहिए। आप कई बार सोचते हो कि यार बता दे फैकल्टी को कि मैं कौन-कौन से क्वेश्चन करके जाऊं, रिवीजन कर रहा हूं, क्या-क्या देख के जाऊं। तो क्वेश्चन जो जो देख के जाने वो आपको ये सब देख के जाने, जहां जहां एग्जाम लिखा है, ठीक है। अब ये आपके सामने एक बैलेंस शीट है, ये बैलेंस शीट गड़बड़ है, ये बैलेंस शीट SCHEDULE III डिवीजन वन के फॉर्मेट के अकॉर्डिंग नहीं है। आपको गलतियां पहचाननी है इस बैलेंस शीट को पढ़ के, अब भी के अभी मेरे सामने, ठीक है ना। हम इसका आंसर कल की क्लास में बना लेंगे, बट अभी आप सिर्फ और सिर्फ मेरे साथ बैलेंस शीट पढ़ते जाइए और मुझे गलतियां बताइए कि इसमें गलतियां क्या हैं। मैं कुछ भी हिंट नहीं दूंगा, मैं तो जानबूझ के इकट्ठ साथ साथ पढ़ते हुए जाऊंगा, आपको पता नहीं चलने दूंगा कि मुझे कुछ पता है।
The balance sheet of Appropriate Limited on 31st March 16 is as follows. Note number 31st March 20 और 31st March 19, ठीक है। Equity and liability, share capital, reserves and surplus, employee stock option outstanding, share application money refundable. Very good, बहुत बढ़िया। Non current liabilities, deferred tax liabilities arising from Indian income tax, ठीक है। करंट लायबिलिटी, ट्रेड पेबल्स, ठीक है। Assets, non current assets, fixed assets, tangible, capital work in progress including capital advance, current assets, trade receivables, deferred tax assets, profit and loss का डेबिट बैलेंस। मुझे तो समझ में आ गया कि इस बैलेंस शीट में बहुत सारी गलतियां हैं। क्या आपको समझ में आया? क्या आपको समझ में आया? अभी शॉर्ट पे बात करेंगे, कल इसका आंसर भी नोट करेंगे। बताओ आपको समझ में आया कि नहीं? पहला पॉइंट आया, ESOP will be shown in the reserve and surplus. Very good बेटा, first in first out, FIFO, जल्दी बोलो, गुड भी उसको मिलेगा। तो धरती ने आंसर दे दिया, ESOP will be shown in reserve and surplus. प्रथम बोल रहा है किसकी है ये बैलेंस शीट, फालतू का टाइम पास मत कर, ये बैलेंस शीट जानबूझ के गलत बनाई गई, जल्दी बोल। सो ईसॉप, ये एक गलती है, हमने इसको स्टार लगा लिया। गलती क्या है इसमें? एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन आउटस्टैंडिंग जो है वो रिजर्व एंड सरप्लस में अलग से दिखता है, अंदर दिखता है, वो बाहर फेस पे नहीं दिखता, फेस पे नहीं दिखता, फेस पे नहीं दिखता। दूसरा क्या है? शेयर एप्लीकेशन मनी रिफंडेबल। हाँ, ये क्या है, कहां आएगा ये? ये आएगा अदर करंट लाइबिलिटीज, ओसीएल में आएगा। अदर करंट लाइबिलिटीज में ये अंदर आएगा, ये फेस पे नहीं दिखता है, ये फेस पे नहीं दिखता है। उसके बाद तुम लोग बोल रहे हो application money refundable will be current liability, employ stock option reserve surplus, Snehal ने बोला, ठीक है। Aishwarya, fix assets non current assets के अंदर शो नहीं, शो होनी चाहिए। हाँ, किसने बोला सर जो ये फिक्स असेट वर्ड है, मैं तो बोलूंगा ये फिक्स असेट वर्ड गलत है, ये पीपी होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं? ये पीपी होना चाहिए, ठीक है। ये तीसरी गलती। फिर प्रथम शेयर एप्लीकेशन मनी रिफंडेबल ये हो गया। Nidhi share application money refundable shown, बेटा बहुत पीछे चल रहे हो तुम लोग। Profit and loss debit balance liability के रिजर्व सरप्लस के अंडर होगा, बिल्कुल ठीक। इसमें ये कहां जाएगा? रिजर्व्स एंड सरप्लस में नेगेटिव फिगर जाएगा। ये चौथी गलती।
ठीक है, फिक्स एसेट नहीं होगा, पीपी है, हर्ष गर्ग लिख लिया। उसके बाद Smita Kaur, capital advance in current liability, हाँ ये जो लिखा है इंक्लूडिंग कैपिटल एडवांस, इसमें गलती है, पर स्मिता आपका सवाल का आपका जवाब पूरा सही नहीं है। Capital advance in current liability, current नहीं होगा बेटा, कैपिटल एडवांस है आपका, ये ये आपका नॉन, ये आपका जाएगा basically long term loans and advances, long term loans and advances. और जो कैपिटल डब्ल्यू आई पी है वो पीपीई के अंदर शो होगा, बिल्कुल ठीक बात। Deferred tax asset non current, हाँ इसमें भी गड़बड़ है। डेफर्ड टैक्स असेट ये बेसिकली आपका नॉन करंट असेट है, नॉन करंट असेट है, नॉन करंट असेट है। बेटा लाइट गई है, चलो कोई बात नहीं, अभी वैसे भी क्लास ओवर हो रही है, लाइट जा चुकी है, सो मेरे को अपनी क्लास थोड़ी सी जल्दी खत्म करनी पड़ेगी। और क्या है बेटा, आप बताओगे कि जो आपके ट्रेड रिसीवेबल्स हैं उसमें माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्राइज और अदर्स करके दिखाना पड़ेगा, ये आपको दिखाना है अपने आंसर में। एक और बात, share capital reserves and surplus, इसका जो हेड होता है उन्होंने लिखा ही नहीं है, शेयर होल्डर्स फंड करके हेड लिखना है। बैलेंस शीट में उन्होंने हेड दिया ही नहीं, इक्विटी एंड लायबिलिटी के डायरेक्ट नीचे शेयर कैपिटल लिख दिया, हेड तो डाला ही नहीं है। जैसे नॉन करंट लायबिलिटी अपना एक हेड है, करंट लायबिलिटी आपका एक हेड है। पे, ट्रेड पेबल्स को भी हमें शो करना है माइक्रो एंड स्मॉल एंटिटीज और अदर्स, ये भी एक आपका गड़बड़ है, गड़बड़ नहीं है मतलब ये बेसिकली आपका इसका डिस्क्लोजर देना है। सो, इतनी सारी चीजें हैं जो हमें करनी है। बोल क्या रहा है, comment
on the presentation in terms of schedule 3 to the Companies Act notified by central government. एक ही वर्ड में भंगार बोला ना, कमेंट करो, मैंने बोल दिया भंगार कमेंट, भंगार बैलेंस शीट, बकवास बैलेंस शीट, घटिया बैलेंस शीट, क्योंकि तुमने सही नहीं बनाई। पर ये वाला कमेंट पेपर में नहीं लिखेंगे, पेपर में क्या लिखेंगे, आइटम बाय आइटम कमेंट लिखेंगे अपन, पेपर बाय, ठीक है ना। तो वो item by item comment, comment क्या होगा अगली क्लास में मैं आपको करवाऊंगा, क्योंकि लाइट जा चुकी है तो मैं अभी लेक्चर को क्लोज कर रहा हूं, वैसे भी टाइम हो गया है। एक चीज पेंडिंग बच गई जो आज करना था, रिलायंस की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, ठीक है ना, वो मैं आपको कल की क्लास में दिखा दूंगा। मतलब मैं अभी दिखाने को दिखा तो सकता हूं, ये, ये रिलायंस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं, ठीक है ना, ये रिलायंस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, stand alone financial statement, independent auditor report, ये मैं आपको कल दिखाऊंगा। मैंने निकाल के रखा था बट अभी हो नहीं पाया, ठीक है ना। सो ये रिलायंस का, ठीक है। चलो अभी के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, जय माता दी, अल्लाह हाफिज।